हेलो डियर स्टूडेंट, जय हिंद, जय राजधानी। मैं doctor Ramesh Yadav, Rajdhani education group Pachkodia Jobnet Jaipur से स्वागत करता हूं आप सभी का डेयरी की दुनिया में, दूध की दुनिया में, बोले तो दुग्ध विज्ञान की दुनिया में सभी का स्वागत है, सभी का वेलकम है। Let's start without wasting a moment. और ये है भाई, सभी को नमस्कार, सभी को वेरी गुड इवनिंग, सभी को सत श्री अकाल, सभी को सब्बा खैर, सभी को जय राजधानी। Let's start dairy dairy, ये आपकी डेयरी शुरू हो गई। और आज हमारा टॉपिक ये हो चुका था भाई, ये मुझे लग रहा है मानस प्रताप सिंह ने बीच में लगा दिया, यहां तक हम लोग कल कर चुके थे। आज हमारा टॉपिक रहेगा दूध के संगठन को प्रभावित करने वाले कारक। Today we are we are going to discuss about the factors affecting composition of the milk. हो गया तो लेट्स स्टार्ट। भाई थोड़ा लाइट वाइट सही करते मानस। नंबर एक सामने दिखा, देख कारक ले लूं भाई। सबसे पहला है एनिमल स्पीसीज। भैया जैसा एनिमल होगा वैसा ही तो दूध देगा, वो वैसा ही देगा ना भाई। पशु की जाति सबकी अलग। कल अपने एक टेबल पड़ी थी, टेबल नहीं पड़ी कल, टेबल पड़ी थी दादा। गाय का अलग दूध था, भैंस के दूध का संगठन अलग था, बकरी का अलग था, भेड़ का अलग था। लास्ट वाली क्लास में टेबल थी भाई, सबके अलग अलग थे, राइट। दूसरा कारक आ गया दूध के दूध को संगठन प्रभावित करने वाला, पशु की नस्ल, ब्रीड ऑफ द एनिमल। पढ़ ली ना। अब ब्रीड का फर्क पड़ता है, मुर्रा का दूध अलग होता है, भदावरी का अलग होता है, हरियाणा का अलग होता है, साहिवाल का अलग होता है। भाई गाय की दो नस्लों की बात कर लो आप, जर्सी का अलग होता है, है ना, उसकी ना गिर का अलग होता है, सबका अलग अलग होता है ना। जैसे एग्जाम्पल भी दिया मैंने बुक के अंदर कि भैया मुर्रा भैंस के दूध में जो वसा होती है सात पॉइंट चार है, भदावरी में तेरह तक जा रही है। तो भाई पशु की जाति का भी तो असर पड़ रहा है, जाति का भी तो असर पड़ रहा है, जाति का तो असर पड़ रहा है। अब ले लो पशु की उम्र, एज ऑफ द एनिमल. भैया उम्र का भी फर्क पड़ता है, तीन से छह साल की उम्र तक, यानी तीन साल का पशु है, चार साल का हुआ फेट बढ़ेगी, पांच साल का हुआ फेट बढ़ेगी, छह साल का हुआ फेट बढ़ेगी, फेट बढ़ेगी। लेकिन छह से दस साल तक फिर ना बढ़ेगी ना घटेगी, स्थिर हो जाएगी। छह सेम, सात सेम, आठ सेम, नौ सेम, दस सेम, सेम सेम सेम। लेकिन दस के बाद में तो वसा गिरना शुरू। इसका मतलब उम्र का भी फर्क है पड़ता। पेन दियो भाई, उम्र का भी तो फर्क है पड़ता।
तीन से छह साल तक उम्र में बढ़ती है वसा, छह से दस साल की उम्र में एक ही जगह रुक जाती है वसा, और दस साल से ज्यादा का हो गया तो गिर जाती है वसा, वसा की मात्रा गिर जाती है। इसका मतलब उम्र का भी असर आ रहा है दोस्त, उम्र का भी असर आ रहा है दोस्त, उम्र का भी असर आ रहा है। उसके बाद है अगला कारक, खिलाए जाने वाला चारा। क्या खिला रहे हो? मान लो आपने खिलाया दलहनी चारा, मान लेते हैं आपने खिलाया दलहनी चारा, दलहनी चारा खिलाया तो दलहनी खिलाया तो दूध ज्यादा आया, दलहनी खिलाया दूध ज्यादा आया। मैंने खिलाया दलहनी चारा, दूध पशु के आया ज्यादा। मैंने खिलाया बिनोला, मैं तो भैया उसको काकड़ा खिलाऊं हूं, बिनोला या बिनोला की खली खिलाई, बिनोला खिलाया या बिनोला की खली खिलाई, तो भैया संतृप्त वसीय अम्ल ज्यादा आने लग जाएंगे। संतृप्त वसीय अम्ल जानते हो, मतलब वसाई ज्यादा आने लग जाएगी। संतृप्त है, संतृप्त में बताता हूं आपको क्या होते हैं। तो मैंने खिलाया बिनोला, संतृप्त वसीय अम्ल ज्यादा, अम्ल ज्यादा, राइट है। मैंने खिलाया, हाँ आ गया, वसा ज्यादा आएगी, वसा दानेदार हो जाएगी। अलसी की खली खिलाई, अलसी की खली, तो भैया असंतृप्त वसीय अम्ल ज्यादा आएंगे, असंतृप्त वसीय अम्ल ज्यादा आ जाएंगे। भाई मेरा बर्थडे आज नहीं है भाई, ऐसे क्यों कर रहे हो आप? मेरा नहीं बेटा, आज, आज नहीं, अभी टाइम है, है ना, मेरा अभी नहीं है, आएगा तो मैं बता दूंगा आपको ना। Thank you. बाकी आप लोगों की दुआओं के लिए, आप लोगों की विशेष के लिए, आप लोगों के स्नेह के लिए, आप लोगों के प्यार के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं बेटा। ठीक है बेटा, thank you. तो दलहनी चारा खिलाओगे तो दूध ज्यादा देगी, बिनोला खिलाओगे तो संतृप्त वसीय अम्ल ज्यादा आएगा। पांच को भी नहीं है, पांच को नहीं है, पांच को तो संडे के चक्कर में हम बर्थडे का वो रखते हैं हमेशा ही, वो ना संडे को रखते हैं। चार को है, चार, चार, फोर, हाँ पांच, पांच, पांच नहीं, पांच को शिक्षक दिवस आता है, उससे फर्स्ट डे आता है। ठीक है, तो ये हो गया बेटा। तो देखो दलहनी चारा खिलाओगे तो दूध ज्यादा आएगा, बिनोला या बिनोली खली खिलाओगे संतृप्त वसीय अम्ल ज्यादा आएगा। अब ये संतृप्त वसीय अम्ल क्या होता है बता रहा हूं मैं आपको। और बेटा वसा दानेदार आएगी। अलसी खली खिलाओगे तो असंतृप्त वसीय अम्ल ज्यादा आएगा। अब देखो संतृप्त और असंतृप्त में क्या फर्क होता है। संतृप्त का मतलब होता है जो एल्केन को फॉलो करते हैं, इस सूत्र पे जो खरे उतरते हैं ना बेटा, इस सूत्र पे जो खरे उतरते हैं उनको तो बोलते हैं संतृप्त।
और जो संतृप्त वसीय अम्ल होते हैं ना दोस्त, वो सारे वसा होते हैं, वो वसा की तरह व्यवहार करते हैं, वसा की तरह। वो वसा होते हैं बेटा, वो घी होते हैं, घी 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 घी। अब मैं आपको असंतृप्त बताता हूं। जैसे मान लो कि सी सत्रह, तो सत्तर दूना चौंतीस और दो छत्तीस, एच छत्तीस, ये बेटा संतृप्त है, क्योंकि जितने कार्बन को हाइड्रोजन चाहिए उतने पूरे के पूरे इसके पास हाइड्रोजन है। तो ये हो गया संतृप्त वसीय अम्ल, यानी कि वसा, घी घी घी। अगर ये ऐसे हो कम पड़ जाए, मान लो ये सी सत्रह और एच पैंतीस हो गया, तो फिर ये तेल है, ये असंतृप्त हो गया या चौंतीस हो गया मान लो, तो ये क्या हो गया, दो कम पड़ गए ना, तो ये हो गया असंतृप्त वसीय अम्ल। और ये होते कौन है, ये तेल होते हैं, ये तेल होते हैं, तेल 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 तेल। तो अगर आप लोगों ने ये वाला बिनोला खिलाया ना, तो घी जैसे वसीय अम्ल ज्यादा आएंगे, संतृप्त वाले ज्यादा आएंगे। और अगर आपने ये अलसी की खली खिलाई, लिनसीड की केक खिलाई, तो फिर तेल वाले ज्यादा वसीय अम्ल आएंगे, असंतृप्त ज्यादा आ जाएंगे। ये फर्क होता है ਤੁਹਾਡੇ संतृप्त और असंतृप्त में। मुझे लग रहा है मैं समझा पाया हूं भाई। करते हैं कि नहीं करते? कितने बच्चों को आता है कि संतृप्त और असंतृप्त तेल को और इनको ही बोलते हैं? अरे बोलते हैं भाई, केमिस्ट्री में उसी को बोलते हैं। जैसे असंतृप्त वसीय अम्ल कि मान लो आपका ये है सी सत्रह और एच जो है ना बेटा चौंतीस है, ये तेल होता है, इसके पास हाइड्रोजन कम पड़ रही है, अगर दो हाइड्रोजन और आ जाए ना, दो हाइड्रोजन, तो फिर ये घी की तरह व्यवहार करने लग जाएगा। इसीलिए जो तेल होते हैं ना उनमें हाइड्रोजन देने से, एच टू देने से वो वनस्पति घी बन जाते हैं भाई, वनस्पति घी बन जाते हैं भाई, वनस्पति घी बन जाते हैं। तेल में दे दो हाइड्रोजन, बन जाएगा वनस्पति घी। कैसे बनेगा बताओ? क्योंकि इसके पास हाइड्रोजन कम पड़ रहे हैं, असंतृप्त है ये, और इसको दो हाइड्रोजन और मिल जाए तो ये भी सी सत्रह और एच चौंतीस प्लस दो छत्तीस हो जाएगा, और ये बन जाएगा घी। घी में और वसा में, वो तेल में यही फर्क होता है बेटा। तभी तो ये घी जो बनाते हैं ना, ऐसे ही बनाते हैं। जो ये घी बनाते हैं ना, वनस्पति घी, ये डालडा वालडा, डालडा तो अगर कंपनी का नाम हो गया, वो लोग ऐसे ही बनाते हैं। वो लोग तेल में क्या करते हैं, हाइड्रोजन डाल देते हैं, तो जो कम हाइड्रोजन है ना बेटा, वो पूरी होकर वो संतृप्त बन जाता है फिर, और वो घी की तरह व्यवहार करने लग जाता है। मुझे लग रहा है मैं समझा पाया हूं बात को, अपनी को, अपनी बात आपके सामने बड़ी दमदार तरीके से रख पाया हूं, और आप मुझे पता है इस पर न्याय करने वाले हैं, समझ में आ गया तो बताने वाले हैं मुझे।
तीसरा अभी हम पढ़ रहे हैं दूध की संगठन को प्रभावित करने वाले कारक। पांचवा कारक आपके बीच में है, मौसम का प्रभाव। अगर बरसात का टाइम है, हरा चारा जम के मिलेगा, हरा चारा जम के मिलेगा तो बरसात के टाइम में हरा चारा जम के मिलता है, उससे ना दूध तो बढ़ जाता है दोस्त, दूध तो बढ़ जाता है, लेकिन वसा की मात्रा कम कम कम, एस एन एफ भी कम कम कम। भाई दूध, दूध तो वही रहता है, वो वसा तो वही निकलती है। अब दूध ज्यादा में निकल रही है तो वसा की मात्रा कम आ जाएगी, और कम दूध में वही वसा कम दूध में निकल रही है तो परसेंटेज ज्यादा आ जाएगा, राइट है भाई। तो मौसम का प्रभाव, बरसात में हरा चारा ज्यादा मिलता है तो दूध का उत्पादन बढ़ जाता है, दूध का तो बढ़ गया लेकिन वसा तो उतनी निकलेगी भाई, दूध ही बढ़ा है वसा तो वही निकलेगी, तो ज्यादा दूध में कम वसा हो गई, इसका मतलब वसा की मात्रा घट जाएगी, एस एन एफ की मात्रा भी घट जाएगी, घट जाएगी। सर्दियों के पास आ जाओ, सर्दियों में क्या होता है, फैट भी बढ़ जाती है। सर्दी के दूध में ना फैट ज्यादा होती है, सर्दियों में गाय का दूध निकाल रहे घी ज्यादा आता है, सर्दी में ज्यादा आता है, है ना, एस एन एफ भी ज्यादा आता है, तो सर्दियों में एस एन एफ ज्यादा, घी भी ज्यादा, घी ज्यादा। अगर लंबे समय सूखा मौसम रह गया, बरसात नहीं आई, हरा चारा नहीं खिलाया, तो भैया दूध भी घट जाएगा, वसा भी घट जाएगी, ले ओ सॉरी दूध भी घट जाएगी, एस एन एफ भी घट जाएगा, लेकिन वसा बढ़ जाएगी। वसा बढ़ जाती है सूखे मौसम में, सूखे मौसम में वसा बढ़ जाती है, मतलब दूध कम देने लग जाएगा तो वसा की परसेंटेज बढ़ जाएगी। देखो भाई देखो, मुझे सारे आगे, चौमासो रे चौमासो, दूध ज्यादा वसा कम, एस एन एफ भी कम, क्योंकि दूध बढ़ गया तो वसा तो उतनी देगा वो। शरद ऋतु में क्या होगा, वसा एस एन एफ दोनों ही बढ़ जाएंगे बेटा। लंबे समय सूखा मौसम रह गया तो, तो भैया दूध वसा दोनों घट जाएंगे, एस एन एफ बढ़ जाएगा, बढ़ जाएगा, बढ़ जाएगा। अब आ जाओ बीमारियों का प्रभाव, factor number six, effect of the diseases. अब बीमारी तो बीमारी है भाई साहब, बीमारी तो बीमारी है भाई साहब, बीमारी तो बीमारी है। बीमारी होगी तो जैसे मान लो थनैला हो गया, थनैला हो गया तो पूरा दूध ही बेकार हो जाएगा, छिचड़े आने लग जाएंगे, है ना, बेकार चीजें आने लग जाएगी, बस खराब हो जाएगा दूध, हो गया। नंबर सात, this is your stage of the lactation, ब्यात की अवस्था, ब्यात की अवस्था। ब्यात का भी फर्क पड़ता है भाई, नहीं पड़ता। जैसे ब्यात के शुरू शुरू में, ब्यात के ना आठ दस सप्ताह तक दूध बढ़ता है, शुरू शुरू में क्या होता है, दूध बढ़ता है तो वसा शुरू शुरू में कम आएगी। लास्ट में जाते जाते क्या होगा बेटा, लास्ट में जाते जाते दूध हो जाएगा कम, ठीक है।
भाई पढ़ाई पे ध्यान दे लो बेटा, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। बाकी पढ़ाई पे फोकस करो बेटा, पढ़ाई पे फोकस करो बेटा, ये आवाजें तो आती रहेगी जाती रहेगी, कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो ब्यात के आठ दस सप्ताह तक क्या होगा बेटा, दूध की मात्रा बढ़ेगी, तो बढ़ेगी तो भैया दूध शुरू शुरू में कम मिलेगा, परसेंटेज सॉरी वसा परसेंटेज जो है ना, वसा परसेंटेज कम हो जाएगी, और बाद में दूध कम हो गया तो वसा प्रतिशत बढ़ जाती है। देखो देख ले, शुरू शुरू में आठ दस सप्ताह तक दूध की मात्रा बढ़ती जाती है, तो वसा पहले जब दूध बढ़ेगा तो वसा कम होती जाएगी, ऐसे होगा। और लास्ट में जब दूध बिल्कुल ही कम हो जाता है, मतलब मिल्क ज्यादा तो फैट कम, बस यही कंसेप्ट चलता है। हो गया भाई, दूध ज्यादा तो फैट कम, क्योंकि फैट तो फिक्स बनती है, ज्यादा दूध में आएगी तो परसेंटेज कम हो जाएगी उसकी। हो गया। चलिए बेटा अब लेते हैं दुग्ध दोहन की अंतरावधि, गेप कितना रखते हो दूध में? शाम की अपेक्षा जो सुबह होता है ना बेटा, दूध ज्यादा देती है भैंस, क्योंकि गेप ज्यादा मिलता है। दोबारा सुनना भाई, शाम वाला दूध होता है ना बेटा, वो जल्दी आता है, मतलब गेप नहीं रहता तो दूध कम आएगा। लेकिन सुबह वाला क्या होता है, शाम का फिर सुबह निकालते तो गेप ज्यादा होता है, तो ज्यादा होता है तो वसा प्रतिशत आएगी कम। तो शाम की बजाय सुबह ना बेटा दूध ज्यादा आएगा तो वसा अपने आप ही क्या हो जाएगी, कम। हो गया। अब शुरू में जो दूध निकलता है ना, शुरू में दूध निकलता है उसमें फेट आती है कम और बाद वाले में आती है ज्यादा, ये भी फर्क पड़ता है। जैसे ये अयन है, ये पशु का ना अडर है, ये पशु का अडर है मान लो, है ना, ये अडर है, ठीक है, ये अडर है बेकार सा, ये अडर है, तो ये दूध भरा हुआ है इसके अंदर। तो दूध क्या होता है, वसा हमेशा हल्की होने के कारण क्या रहती है, ऊपर रहती है, तो फैट बेटा ज्यादा यहां रहेगी, ये फैट रहेगी ऊपर ऊपर, और नीचे क्या हो जाएगा, दूध आ जाएगा। हमेशा फैट क्या होती है, मलाई क्या होती है, हमेशा ऊपर रहती है बेटा, मलाई या फैट हमेशा ऊपर रहती है, हल्की होने से हमेशा ऊपर रहती है। अब किसी ने दूध निकाला तो ये दूध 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 ये कम फैट का आएगा, और लास्ट का दूध आता है ना, लास्ट लास्ट वाला, वो ज्यादा फैट का आ जाएगा। अच्छा हाँ, शुरू में कम मिलती है फैट। हाँ, जैसे कभी आपने दूध निकाल रहे हो, आप आप मान लो डेयरी में दूध देने जा रहे हैं और डेली साढ़े सात फैट आ रही है, और एक दिन क्या हुआ, भैंस बीच में ना चमक गई, डर गई, घबरा गई, पूरा दूध नहीं दिया उसने, आधा ही दूध दिया, और फिर उस दूध को देने के लिए गए डेयरी के अंदर, फेट कम आ जाएगी, फेट कम आ जाएगी, क्योंकि ज्यादा घी लास्ट वाले दूध में होता है भाई, लास्ट वाले दूध में ज्यादा घी होता है, ज्यादा वसा होती है। क्या बात कर रहे हो? हाँ सही बात कर रहा हूं भाई।
देखो देखो समझ में आ गया क्या? तो आईएन से निकले शुरू वाले दूध में वसा कम होती है, लास्ट वाले में तो वसा प्रतिशत ज्यादा होता है, ता है। हो गया। अब आ जाओ व्यायाम का प्रभाव, एक्सरसाइज। अगर आपका दूध ना, ओ, एनिमल ना पिट्टी कर रहा है, गाय मान लो एक्सरसाइज कर रही है, वन टू थ्री फोर, कपालभाति कर रही है, एक्सरसाइज कर रही है, दौड़ लगा रही है, है ना। गाय मान लो एक्सरसाइज कर रही है, डेली व्यायाम कर रही है, गाय डेली जिम में जा रही है, जिम जा रही है गाय, है ना, डेली ये कर रही है, ये कर रही है, पुशअप कर रही है, है ना भैया। तो दूध की मात्रा तो हो जाएगी कम। गाय अगर एक्सरसाइज कर रही है ना तो दूध तो हो जाएगा कम, लेकिन दूध कम होते ही वसा बढ़ जाएगी। हाँ, बाबा रामदेव की स्टूडेंट मान लो, गाय ना बाबा रामदेव की स्टूडेंट है, डेली कपालभाति करती है, बढ़िया वाली एक्सरसाइज करती है, दौड़ती है, तो भैया उस समय क्या होगा, दूध कम हो जाएगा लेकिन फैट बढ़ जाती है। हो गया। नंबर नाइन, दुग्ध दोहन के समय व्यवहार। बंद करो दूर देर। हो गया। अब देखो दुग्ध दोहन के समय व्यवहार, मान लो आप दूध निकाल रहे हैं, दुग्ध दोहन कर रहे हैं और पशु मान लो भड़क गया। अब भड़कने का मतलब क्या होता है पता आपको? भाई दूध उतारने वाला हार्मोन जो होता है ना, milk let down hormone, <coughs> sorry, दूध उतारने वाला हार्मोन वो होता है बेटा ऑक्सीटोसिन, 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 ऑक्सीटोसिन को कहते हैं मिल्क let down hormone. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जो बच्चे कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, दूध उतारने वाला हार्मोन होता है ऑक्सीटोसिन। एक मतलब। दूसरा, अगर पशु भड़क गया तो फिर एक हार्मोन सिक्रीशन होता है एड्रीनलिन। पशु अगर भड़क गया ना, भड़कते ही क्या निकलेगा? एड्रीनलिन निकलेगा, एड्रीनलिन। ठीक है बेटा। एड्रीनलिन क्या करता है? इस दूध उतारने वाले हार्मोन ऑक्सीटोसिन के प्रभाव को कम कर देता है, इसका प्रभाव कर देगा कम। आयोर एड्रीनलिन ऑक्सीटोसिन का प्रभाव कम, इसके प्रभाव कर देगा एक कम।
इसका मतलब भैया जो दूध उतारने वाला खेल था ना वो बंद हो जाएगा। पशु को आपने डराया, उसने एड्रेनलिन निकाला, एड्रिनल ग्रंथि ने एड्रेनलिन निकाला, और एड्रेनलिन ग्रंथि ने क्या, उस एड्रेनलिन हार्मोन ने जो एड्रिनल ग्रंथि से निकला ना, उसने ऑक्सीटोसिन के इफेक्ट को खत्म कर दिया। अब वापस पशु दूध चढ़ा लेगा। अगर ये कंडीशन बनती है ना, तो जो ऊपर वाला दूध था ना, जिसके अंदर भी फेट ज्यादा थी ये वाला, वो बेटा ऊपर वो पशु के अंदर रह जाएगा, फेट आ जाएगी कम, पूरा दूध निकलेगा ही नहीं, फेट वाला दूध तो रह ही गया, फेट वाला दूध तो रह ही गया भाई। देखो देखो समझ में आ जाए तो ये देखो, पशु दुग्ध दोहन के समय भड़क जाए तो एड्रिनल ग्रंथि से एड्रेनलिन हार्मोन निकलेगा, जो दूध उतारने वाले हार्मोन ऑक्सीटोसिन का प्रभाव खत्म कर देगा, और दूध और वसा दोनों ही कम, दूध तो कम ही निकलेगा वैसे भी, आधा ही निकाला आपने, फेट भी कम आएगी उसके अंदर, फेट भी कम आएगी। ये भाई कोई भी कमेंट करने से पहले आप थोड़ा सा एक बार देख लेते, आप जल्दबाजी कर रहे हैं, कुछ नए बच्चे आए उनको लग रहा है ये ऐसे ही चलता है, ऐसे नहीं चलता। एक मिनट में यहां से आदमी उठता है बेटा, दोबारा वो दोबारा नहीं आता, इसलिए थोड़ा कंट्रोल रखो अपने आप को। ये बाकी बच्चों को देखो कितना कितना ज्यादा वो है, डिसिप्लिन्ड है, और ये डिसिप्लिन ही इनको एक दिन आगे ले जाएगा। ऐसे कुछ भी टाइप करने से ऐसे नहीं होगा, कभी जीभ निकाल दी, कभी ये कर दिया यार, कभी वो हो गया यार, ऐसे नहीं चलता, ऐसे नहीं चलता भाई। अभी नया है, यहाँ के नियम समझ थोड़ी देर, दस पांच मिनट देख बेटा कैसे पढ़ रहे हैं बाकी बच्चे, बाकी बच्चे कितना ध्यान से पढ़ रहे हैं, इतना उतावला मत हो, इस उतावलेपन के चक्कर में कई चले जाते हैं, कई चले जाते हैं, उनके कमेंट दोबारा नहीं आते यार। मुझे लग रहा है शायद कंसेप्ट यहां क्लियर हो गया। अब आ रहा है very most very very most वाला टॉपिक, दैट इज सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चंस, वो इधर से आते हैं बेटा। Physical properties of the milk, इसमें से ही सबसे ज्यादा क्वेश्चन आते हैं बेटा एग्जाम में। हो रहा कुछ? पहले तो रंग कैसा है दूध का, धोलो ये धोलो दूध केसीन के कारण, धोलो ये धोलो दूध केसीन के कारण। फिर गाय का थोड़ा पीला पीला होता है, पीला या पीला दूध कैरोटीन के कारण, रण रण। कल ही बताया था ये सफेद वाला दो, कल ही बताया था बेटा, धोलो ये धोलो दूध केसीन के कारण, पीलो ये पीलो दूध कैरोटीन के कारण, रण रण।
हाथों हाथ याद होना चाहिए, कल के लिए अपने पास टाइम नहीं है दोस्त। दूध की मुख्य प्रोटीन केसीन, कुल प्रोटीन की 80 परसेंट कल ही समझाई थी, है ना बेटा। इसकी वजह से बफर वैल्यू भी रहता है दूध का, दूध का पीएच आसानी से नहीं बदलता है, कल बात हुई थी इसकी। प्रोटीन हमेशा कोलोइडल फॉर्म में होती है, प्रोटीन हमेशा कोलोइडल फॉर्म में होती है, कल बात हो चुकी है। तो मुझे लग रहा है शायद एक भौतिक गुणों में पहला गुण हो गया भाई कलर कैसा होता है। तो गाय का दूध थोड़ा सा पीला पलन लिए होता है, भैंस का दूध सफेद होता है, सफेद केसीन की वजह से होता है, पीला केरोटीन की वजह से होता है। तो धोलो या धोलो दूध केसीन के कारण, पीलो या पीला दूध केराटीन के कारण। धोला बोले तो सफेद, बस थोड़ा याद करने में मजा आता है इसलिए धोलो धोलो बोल देते भाई। मीठो या मीठो दूध लैक्टोज के कारण। तो अगर आप रंग देखें तो सफेद या हल्का पीला मिलता है, रंग लेके दो सफेद या, भाई मैं हो गया बेटा, बहुत बहुत धन्यवाद इतना स्नेह इतना प्रेम दिखाने के लिए। मैं थोड़ा सा क्लास में बेटा कमेंट नहीं पढ़, मतलब पढ़ता हूं लेकिन उसका जवाब देना थोड़ा बाकी बच्चों को डिस्टर्ब करता है। बाकी आपकी कमेंट बहुत अच्छी आ रही है, थैंक यू बेटा। ठीक है बेटा, आप थोड़ा देखिए बेटा क्लासेस वगैरह में थोड़ा डिस्टर्बेंस रहता है, बाकी एक RFBD चलता है आजकल, वो थोड़ा सा टाइम नहीं मिल पा रहा, नहीं उसमें तो कुछ भी कमेंट सारी पढ़ते हैं। बाकी धन्यवाद बेटा आपका। <coughs> तो मीठो या मीठो दूध लैक्टोज के कारण। आओ आपेक्षिक घनत्व निकालते हैं, स्पेसिफिक ग्रेविटी, आपेक्षिक घनत्व, आपेक्षिक घनत्व। <coughs> आ जाओ आपेक्षिक घनत्व। मैंने आपको कहा था आपेक्षिक घनत्व किसे कहते हैं। <coughs> अगर आप थोड़ा सा मैं डेफिनेशन आज बताई देता हूं। एक तो दूध के निश्चित आयतन का भार एवं दूसरा आता है जल के निश्चित आयतन का भार के भार का अनुपात, यही आपेक्षिक घनत्व कहलाता है, यही आपेक्षिक घनत्व कहलाता है। देखो कितना इजी है, आपको पता है अनुपात किस किस का अनुपात है कि सर ये दूध के निश्चित आयतन का भार और फिर जल के निश्चित आयतन का भार, इन दोनों का अनुपात है। और अनुपात हमेशा कैसे लिखते हैं बेटा, एक अनुपात दो, इसको लिखते एक बटा दो, इसका मतलब इसको ऊपर लिख दो, इसको नीचे लिख दो, यही आपेक्षिक घनत्व है। क्या यही आपेक्षिक घनत्व है? हाँ यही आपेक्षिक घनत्व है। ऊपर क्या आएगा देखिए, दूध के निश्चित आयतन का भार, नीचे क्या आएगा बेटा? जल के निश्चित आयतन। ये क्या है कि आप लोग ना ये आयतन और ये डरते हैं इनसे आप, मुझे पता है आप में से कई सारे बच्चे जो दूध के निश्चित आयतन लिखा आ गया तो उसको बेहोश हो गए कि सर ये आयतन तो मेरे को आज तक ही समझ में नहीं आया। अरे क्या समझ में नहीं आया, बहुत ईजी है। देख अभी आपको करना क्या है, ऊपर मान लेते हैं अपन ने एक लीटर ले लिया, तो एक लीटर दूध का निश्चित आयतन क्या हो गया, एक लीटर आयतन हो गया, उसका वजन लिख दो ऊपर। तो एक लीटर जो दूध होता है ना बेटा गाय का, देखना इधर, ये गाय के दूध का वजन होता है एक किलो अट्ठाईस ग्राम से एक किलो तीस ग्राम होता है, बटा नीचे क्या आएगा, पानी के निश्चित आयतन का भार। तो पानी हमेशा एक लीटर जो पानी आयतन होता है ना, एक लीटर, उसका वज-, वजन भी एक किलो ही होता है। एक लीटर पानी एक किलो वजन, लेकिन उसी एक लीटर दूध का वजन होता है एक किलो अट्ठाईस ग्राम से एक किलो तीस ग्राम। अगर ये दूध गाय का है तो, तो नीचे तो क्या आएगा वन के जी, ऊपर क्या आएगा, इनमें से कोई भी संख्या ले लो आप, मान लो एक किलो अट्ठाईस ग्राम आ गया तो मैंने लिख दिया एक पॉइंट जीरो दो आठ के जी, तो के जी सु के जी गए और अब आप ओ एक का भाग लगाओ तो वही संख्या रहेगी। इसका मतलब दूध का आपेक्षिक कितना आ गया एक पॉइंट जीरो दो आठ। नहीं नहीं नहीं, संख्या कटी, केजी से केजी कट गया तो कोई इकाई भी नहीं आई। अगर मान लो मैं यहां पर दूध नहीं लेके घी ले लूं तो फिर यहां पर परिभाषा में क्या होगा, यहां दूध की जगह आ जाएगा घी या वसा, और उसका वजन होता है जीरो पॉइंट नौ तीन जीरो केजी हो गया। बटा जल का कितना होता है वन केजी, केजी से केजी गया, ये हो गया जीरो पॉइंट नौ तीन, ये वसा का हो गया भाई, ये वसा का हो गया। अगर मान लो आपके पास वसा नहीं है, सेपरेटा दूध है, क्रीम निकाला हुआ, तो वो बैठता है एक किलो सैंतीस ग्राम, तो केजी में हो जाएगा वन पॉइंट जीरो थ्री सेवन बैठ रहा है। नीचे हमेशा ही वन केजी, तो केजी से केजी कट जाता है। ऐसे निकलते बेटा, ऐसे निकलते हैं, ऐसे निकलते हैं। अब मैं आपको बता दूं भाई, देखना अभी जनरली कितना होता है दूध का आपेक्षिक घनत्व, जनरली होता है गाय का और भैंस का दोनों का मिक्सर कर ले अपन, दूध ही मान ले तो एक पॉइंट जीरो दो आठ से एक पॉइंट जीरो तीन जीरो। अब इनमें भी देखो यार दो दूध है, एक गाय का मान लेते हैं, तो गाय का जो वजन होता है ना गाय के दूध का, वो एक किलो, ये तो एक किलो अट्ठाईस ग्राम से एक किलो बत्तीस कर दो, भैंस गाय दोनों का मिक्स आ गया। और अकेली गाय का पूछे तो एक किलो अट्ठाईस ग्राम से एक किलो तीस ग्राम, तो केजी ग्राम तो हट ही जाएंगे। हाँ नीचे हमेशा वाटर आएगा, नीचे तो हमेशा वाटर आएगा, तुलना तो वाटर से ही की जाती है ना। अरे नीचे तो बेटा पानी से ही की जाती है।
भैया सब एग्जाम चेंज हो जाएगी, आपकी कॉलेज की बदल गई वैसे तो, और बदल जाएगी, सुपरवाइजर नहीं बदलेगी अब, सुपरवाइजर नहीं बदलेगी दोस्त, बाकी सब बदल जाएंगे अब, ठीक है, बाकी सब बदल जाएगी। तो गाय के दूध का कितना होगा, एक पॉइंट जीरो दो आठ से एक पॉइंट जीरो तीन जीरो। अब आ जाओ भैंस, भैंस होती है एक किलो तीस ग्राम से एक किलो बत्तीस ग्राम, यानी कि वन पॉइंट जीरो थ्री जीरो से वन पॉइंट जीरो थ्री टू, ये भैंस के दूध का आपेक्षिक घनत्व हो गया। घी का होता है वसा का वजन 930 ग्राम, उसको भी केजी में लिख दो 930, यानी कि जीरो पॉइंट नौ तीन जीरो केजी, तो केजी तो वैसे ही नीचे घी पानी का लग के कट जाएगा। भाई दोबारा मत करो सेम कमेंट को, मैंने बोला ना आपकी एग्जाम खिसक जाएगी, आपकी जो बाकी कॉलेज की एग्जाम है ना वो सब चेंज हो जाएगी। 18 को तो नहीं है ना, तो बस फिर बदलने की जरूरत ही नहीं है। वसा का घी का वजन कितना होता है? कभी भी घी देने वाले लीटर भर के घी नहीं देते कभी भी। जैसे कोई घी लेने गया ना तो भाई एक दो किलो घी दे दो जी, लाओ जी लीटर का वजन लाओ जी, ठीक है। एक किलो दूध में पानी कितना, उसके तो बहुत सारे टेस्ट होते हैं भाई, है ना, अपेक्षित घनत्व कर ले, और भी कई तरीके होते हैं। तो वसा 930 ग्राम हो गई, जीरो पॉइंट नौ तीन जीरो। अगर आपका सेपरेटा दूध है तो सेपरेटा दूध का कितना बताया मैंने, एक किलो सैंतीस ग्राम। अगर आपकी खीस है, खीस, तो वो बैठती है एक किलो चालीस ग्राम से एक किलो अस्सी ग्राम। ये सब आपेक्षिक घनत्व ही है। क्या बात कर रहे हो, इतने इजी होते हैं आपेक्षिक घनत्व। हाँ, बस वजन याद रखना पड़ता है सबका, सबका वजन याद रखना पड़ता है कि दूध का एक, एक किलो अट्ठाईस ग्राम से एक किलो बत्तीस ग्राम, तो one point zero two eight से वन पॉइंट जीरो थ्री टू। गाय के दूध का एक किलो अट्ठाईस ग्राम से एक किलो तीस ग्राम, तो वन पॉइंट जीरो थ्री जीरो से वन पॉइंट, वन पॉइंट टू अट्ठाईस से तीस, भैंस का तीस से बत्तीस, वसा का नौ सौ तीस, सब हो जाती है। देख ले, इतना तो मैनू याद हो गया, मजाक मजाक में हो गया। देख लो, देखिए नॉर्मली दूध का कितना हो गया, गाय भैंस दोनों का एक साथ बोल दो, 28 से 32, और गाय का 28 से 30, भैंस का 30 से 32, सेपरेटा का 37, है ना भाई, और वसा का पॉइंट नौ तीन। हाँ थोड़ा सरल है, सबके याद हो गए। खीस का बता दिया मैंने, एक किलो चालीस ग्राम से एक किलो अस्सी ग्राम। अब आ जाओ, दूध उबलता कितने पे है, बॉइलिंग पॉइंट, तो दूध उबलेगा 100.17 डिग्री सेंटीग्रेड पर।
पानी उबले सो पर जी, ओ हो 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 हो, पानी उबले सो पर जी, दूध उबले थोड़ा ज्यादा सौ पॉइंट एक सात पर। बेरा रे पानी उबले सौ पर जी, ओ हो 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 हो, दूध उबलेगा मेल। ये सब क्वेश्चन है बेटा। अटक गया भैया, अटक गया, अटक गया, अटक गया। दूध उबलेगा सौ पर जी, लेकिन नहीं नहीं पानी उबलेगा सौ पर जी, दूध उबले पॉइंट एक सात, इससे ज्यादा पर पर पर। याद है? हो गया। आ जाओ, आ जाओ ऑन द बीच। इसी बंद कर। सॉरी। नंबर फाइव, जमाव बिंदु। जमाव बिंदु, जमाव बिंदु होता है माइनस जीरो पॉइंट पांच। भाई इसका कितना होता है पानी का जमाव बिंदु, फ्रीजिंग पॉइंट? पानी कब बर्फ बनता है सर? जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर। लेकिन ये भैया जीरो से भी माइनस में ले जाना पड़ेगा आपको, माइनस जीरो पॉइंट पांच तीन से माइनस जीरो पॉइंट पांच पांच, माइनस है, माइनस है जीरो पॉइंट पांच तीन से माइनस जीरो पॉइंट पांच पांच। पानी जमेगा जीरो पर, ओहो हो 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 हो, दूध के लिए और कम कर, माइनस जीरो पॉइंट पांच तीन से माइनस जीरो पॉइंट पांच पांच। बंद कर दी। अब ये ज्ञात किससे करते, मुझे लग रहा है याद हो रहा है शायद भाई, इसको तो और भी ठंडा करना पड़ेगा ना तब जाके आएगा। और इसके लिए यंत्र आता है ये वाला, एक तो थर्मिस्टर क्रायोस्कोप से ज्ञात करते हैं, थर्मिस्टर क्रायोस्कोप, क्रायो मीन्स होता है ठंडा, या हॉट वेट क्रायोस्कोप से किसी का भी जमाव बिंदु निकाला जा सकता है। तो जमाव बिंदु आया कितना सर? माइनस जीरो पॉइंट पांच तीन रे अन्ना, आयो अन्ना रे, याद करने का। जीरो पे जमेगा पानी जी, दूध जमे माइनस माइनस माइनस। हाँ कर दिया, ऐसी बंद कर दिया। किससे निकालते हैं? थर्मिस्टर क्रायोस्कोप से या होल्टवेट क्रायोस्कोप से, स्कोप से।
हो गया। आजा रे नान्या, दूध को पीएच बता दो, बता दो। पीएच होता है छह पॉइंट छह बाबा, छह पॉइंट छह। दूध का पीएच छह पॉइंट छह, छह पॉइंट छह रे लाला, छह पॉइंट छह। दूध का पीएच छह पॉइंट छह, वेरी मोस्ट क्वेश्चन छह। दूध का पीएच छह पॉइंट छह, छह पॉइंट छह रे बाबा, छह पॉइंट छह। दूध का पीएच छह पॉइंट छह, छह पॉइंट छह। दूध का पीएच छह पॉइंट छह, थोड़ा अम्लीय हो गया ना दूध, याद हो गया। अब आ जाओ अपवर्तनांक, छह, ये याद करना बेटा, छह पॉइंट छह बाबा, छह पॉइंट छह। दूध का पीएच छह पॉइंट छह, छह पॉइंट छह रे नान्या, छह पॉइंट छह। दूध का पीएच छह पॉइंट छह। वैसे छह पॉइंट चार से छह पॉइंट सात होता है, लेकिन एवरेज छह पॉइंट छह याद करने में भी इजी रहता है, कंफर्टेबल भी है और यही एवरेज भी होता है। हो गया। अब लेते हैं दूध का अपवर्तनांक, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। अभी आ रहा है सातवां रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, और ये होता है एक पॉइंट जीरो तीन चार चार, एक पॉइंट जीरो तीन चार चार से एक पॉइंट जीरो तीन चार आठ। जब भी कोई किरण ना, सूर्य की जो किरण है या प्रकाश की किरण है, कोई भी लाइट वेव वो रेडिएशन है, वो जब एक माध्यम से, मान लो यहाँ पानी आ गया तो एक माध्यम से जाती है, थोड़ा सा उसमें क्या आ जाता है, विचलन आ जाता है। जानी तो ऐसे चाहिए लेकिन घूम जाती है अपने मार्ग से, दैट इज रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो दूध का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एक पॉइंट तीन, ओ, एक पॉइंट जीरो नहीं आएगा, सॉरी, एक पॉइंट तीन तीन चार से एक पॉइंट तीन चार चार, सॉरी जीरो नहीं आएगा बेटा, एक पॉइंट तीन चार चार से एक पॉइंट तीन चार आठ, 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 एक पॉइंट तीन चार चार से एक पॉइंट तीन चार आठ, आठ। मापते किससे? इमर्सन रिफ्रैक्टोमीटर, मापता रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, इमर्सन रिफ्रैक्टोमीटर, मापता रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। देखो देखो, इमर्सन रिफ्रैक्टोमीटर, मापता रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। नंबर आठ, विद्युत चालकता, कितना चलता करंट? तो दूध में चलता जीरो पॉइंट जीरो जीरो पांच मोज। दूध में चलता करंट जीरो पॉइंट जीरो जीरो पांच मोज, जीरो पॉइंट जीरो जीरो पांच मोज, जीरो पॉइंट जीरो जीरो पांच मोज। कितना चलता है करंट दूध में? जीरो पॉइंट जीरो जीरो पांच मोज, मोज, मोज इसकी इकाई है। हाँ, इसी कितनी निकल के आ गई? जीरो पॉइंट जीरो जीरो पांच मोज। माके तो जी मौज हो रही है, माके तो जीरो पॉइंट जीरो जीरो पांच मौज है।
तो कितना चलता है करंट? ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो पांच मोच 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 हो गया। अम्लता बताओ दूध की, ताजे दूध की अम्लता जीरो पॉइंट एक चार से जीरो पॉइंट एक छह प्रतिशत होती है। याद हो गई दूध की? कितना चलता है करंट? जीरो पॉइंट जीरो जीरो पांच मोच। हाथों हाथ याद करना, कल के लिए टाइम नहीं बचा। कितना चलता है करंट? जीरो पॉइंट जीरो जीरो पांच मोच। ताजे दूध की अम्लता कितनी होती है? जैसे पीएच तो कितना आया छह पॉइंट छह बाबा, छह पॉइंट छह, दूध का पीएच छह पॉइंट छह, लेकिन अम्लता आती है जीरो पॉइंट एक चार से जीरो पॉइंट एक छह प्रतिशत। ये भी ठीक है, आप वाले भी जीरो पॉइंट एक एक से जीरो पॉइंट, लेकिन ज्यादा बुक्स जो स्टैंडर्ड बुक है ना बेटा, बहुत अच्छी जो बुक्स होती है ना, बहुत अच्छी सुपर, उनमें ये मिलेगा वो एक चार से एक छह। ताजे दूध की अम्लता होती है जीरो पॉइंट एक चार से जीरो पॉइंट एक छह प्रतिशत। ताजा है ताजा दूध पॉइंट एक छह पॉइंट एक सॉरी पॉइंट एक चार से पॉइंट एक छह, ताजा है ताजा दूध पॉइंट एक चार से पॉइंट एक छह, ताजा है ताजा दूध। ताजे दूध की अम्लता कितनी होती है? जीरो पॉइंट एक चार से जीरो पॉइंट एक छह प्रतिशत। ठीक है, थोड़ा बहुत इधर उधर चल सकता है वेरिएशन, लेकिन स्टैंडर्ड बुक्स में यही मिलेगा। अब आ गई viscosity, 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 viscosity. ऐसी कौन सी सिटी है जिसके अंदर कोई रहता ही नहीं है, वो विस्कोसिटी है। गाढ़ापन, शांता। भाई शहद क्या होता है? बहुत ज्यादा शांता रखता है, इसलिए वो धीरे धीरे बहता है, धीरे धीरे चले मारो शहदड़ियो, शहदड़ियो धीरे धीरे चले शहद। फिर उसके बाद में जैसे पानी चलता है, दूध आ गया मान लो, फिर उससे बाद में धीरे धीरे पानी चल रहा है उसके पीछे नहीं, नहीं ऐसे नहीं। सबसे जैसे पेट्रोल कंपटीशन कराया, कंपटीशन करा दो जी, बाबा को करा दो जी, ये कोई बहने वाले सतह है। मैंने यहां से शहद को, यहीं से दूध को, यहीं से पानी को और यहीं से पेट्रोल को, इनको एक साथ गिराया यहां, तो बताओ नीचे सबसे पहले कौन जाएगा?
एक नंबर पे आएगा petrol, petrol on first position, पानी ऑन सेकंड पोजीशन, दूध थर्ड पोजीशन और शहद आएगा चौथे नंबर पे। Gold medal goes to petrol and silver medal goes to water and bronze medal for milk. और शहद बेचारा ना बाहर, बाहर हो जाएगा सिस्टम से ही, है ना बेटा। हाँ, चार नंबर पे हनी आएगा, इसलिए गाना भी बना ना, हाने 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 हो गया। तो इसका जो दूध का गाढ़ापन निकलता है ना, श्यानता निकलती है, वो डेढ़ से दो सेंटीपॉइज सेंटीपॉइज सेंटीपॉइज। हाँ, ताजे दूध की अम्लता जीरो पॉइंट एक चार से जीरो पॉइंट एक छह प्रतिशत होती है। यदि दूध को पड़ा रहने दिया जाए तो उसमें जीवाणु द्वारा लैक्टोज को लैक्टिक अम्ल में बदल दिया जाता है। ऐसे में दूध को गर्म करने में फट जाता है। वो तो लिखी नहीं कितने से गर्म अधिक अम्लता होती है, जीरो पॉइंट एक तीन प्रतिशत से अधिक होने पर, जीरो पॉइंट तीन दो प्रतिशत से अधिक होने पर फट जाता है गर्म करने पर, ऐसे आएगा जीरो पॉइंट तीन दो प्रतिशत। तो दूध की श्यानता गाढ़ापन कितना होता है, डेढ़ से दो सेंटीपॉइज, पॉइज गाढ़ो गाढ़ो रे, और अरे अरे दूध गाढ़ो रे, डेढ़ से दो सेंटीपॉइज तो गाढ़ो रे गाढ़ो गाढ़ो रे। सरफेस टेंशन, पृष्ठ तनाव। अरे भैया आपको आता है, क्यों ये फालतू में किधर गिराते हैं ऐसे करके आप क्या करने में हो भाई, क्यों डिस्टर्ब कर रहे हो बाकी बच्चों को यार। ये देख ले बेटा, ये नहीं आते तेरे को, पशु को तो तू गिरा रहा है ठीक बात है, लेकिन ये तेरे को नहीं आते। वो सिर्फ ये लोग क्या होता है ध्यान आकर्षित करने के लिए कि सर मेरी लाइन पढ़े, मेरा नाम पढ़े, इसमें किसी का नाम नहीं पढ़ा जाएगा। नरेंद्र दामोदर दास मोदी जी भी कमेंट करेंगे ना बेटा, उनका नाम भी नहीं पढ़ा जाएगा, क्योंकि ये बच्चों की क्लास चल रही है, ये आपकी पर्सनल क्लास नहीं बेटा, बाकी बच्चे पढ़ने के लिए आए। अच्छा क्वेश्चन होगा मैं अपने आप जवाब दे दूंगा, केवल ध्यान आकर्षण प्रस्ताव के लिए आप ऐसा कर रहे हैं। पृष्ठ तनाव छियालीस से अड़तालीस डाइन्स पर सेंटीमीटर, डाइन्स पर सेंटीमीटर। पृष्ठ तनाव सरफेस टेंशन कितना होता है, छियालीस से अड़तालीस डाइन्स पर सेंटीमीटर, ठीक है, छियालीस से अड़तालीस डाइन्स पर सेंटीमीटर। तो भैया physical properties of the milk पूरी हो गिरा बापू गिरा बापू गिरा बापू। अब आ गया दूध के वैधानिक मान, legal standard of milk, legal standard of milk. कुछ कानून बने पड़े हैं भाई, कुछ कानून बने पड़े हैं जो ये बताते हैं कि भैया इतना फेट होना चाहिए, इतना ना, इतना बेटा ये आपको नहीं लग रहा आप डिस्टर्ब कर रहे हैं यहां पर? मुझे लग रहा है आपको शायद यहां से अब विदा करना पड़ेगा। हम्म, आपको लग रहा है ये कोई, बेटा कंट्रोल रखो अपने आप को, उड़ने वाले हो नहीं। दूध का वैधानिक मान है बेटा, वैधानिक का मतलब विधान के अनुसार, संविधान के अनुसार, राइट। खूब सारा आशीर्वाद बेटा। दूध का वैधानिक मान, लीगल स्टैंडर्ड ऑफ मिल्क। तो हमारा ना एक नियम बना हुआ है एफएसएस रूल, बहुत ही मोस्ट क्वेश्चन है, एफएसएस रूल 2011। पहले इसका नाम था पीएफए रूल उन्नीस सौ चौवन, सुना किसी ने प्रिवेंशन ऑफ फूड अडल्ट्रेशन? पहले था पीएफए उन्नीस सौ चौवन, 1954। पूरा नाम क्या था पीएफए का? प्रिवेंशन ऑफ फूड अडल्ट्रेशन। मतलब क्या हो गया? हाँ, खाद्य मिलावट अधिनियम या खाद्य मिलावट रोकथाम नियम, यूं कह दो रोकथाम। अब आजकल ये पीएफए पीएफए ना रहा। पहले 1954 में बना था पीएफए, पीएफए कब बना? 1954 में। अब इस पीएफए रूल को बदल दिया गया, अब नया आ गया, अब नया आ गया बेटा, अब आ गया एफएसएस रूल। पहले पीएफए रूल था, अब आ गया एफएसएस रूल, एफएसएस आ गया। इसका पूरा नाम है food safety standard rule. Food है, एफ बोले तो फूड सेफ्टी स्टैंडर्ड रूल, और ये बना था नाइनटीन, सॉरी, 2011 में। तो 2011 में एफएसएस रूल आया, वेरी वेरी मोस्ट क्वेश्चन आया। 2011 में एफएसएस रूल आया, वेरी मोस्ट क्वेश्चन आया। देखिए खाद्य सुरक्षा एवं मानक अधिनियम आ गया, फूड सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड। ये एफएसएस रूल है, 2011 में आया था। पहले इसी का नाम क्या था, बदल दिया इसको। पहले इसका नाम था PFA rule, prevention of food adulteration, PFA rule 1954। लेकिन अब पीएफए रूल को बन गया एफएसएस रूल। तो एफएसएस रूल एग्जाम में आने वाला very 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 most question है बेटा, वेरी वेरी मोस्ट क्वेश्चन है बेटा। हाँ, ये वेरी मोस्ट क्वेश्चन है क्योंकि नया ही बना है और इस समय यही चल रहा है। पहले इसका नाम पीएफए रूल था, पीएफए भी आता था पहले एग्जाम में, पीएफए भी आता था। जब पीएफए आ रहा है तो फिर तो नया रूल है, ये तो आने की संभावना बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। तो ये क्या कहता है, ये एफएसएस रूल क्या कहता है, वही वैधानिक मान है कि कितना होना चाहिए गाय के दूध में वसा और वसा रहित ठोस, कितना होना चाहिए भैंस के दूध में। तो एक तो ये याद करना भाई, एफएसएस रूल 2011, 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 एफएसएस रूल 2011। क्या कहता है एफएसएस रूल, क्या कानून है इसके लिए? ये कानून बना रखा भैया कि गाय के दूध में पंजाब में, हरियाणा में, चंडीगढ़ में चार साढ़े आठ का नियम है। इन स्टेट में चार साढ़े आठ का रूल है कि कम से कम चार परसेंट फैट होनी चाहिए पंजाब के, हरियाणा के और चंडीगढ़ की गायों के दूध में या वहां के नियम के हिसाब से। जबकि ओडिशा में तीन नौ होना चाहिए और राजस्थान मारो राजस्थान साढ़े तीन साढ़े आठ। अगर गाय की बात करें तो राजस्थान के लिए रूल है कि भैया राजस्थान में गायों, राजस्थान की जो गाय है, है ना बेटा, और इसके आसपास के दूसरे राज्य है भाई, इनके तीन रूल है। पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़ का चार साढ़े आठ का रूल है। मुझे लग रहा है समझ में आ गया शायद कि कम से कम चार परसेंट फैट होनी चाहिए, साढ़े आठ परसेंट एस एन एफ होना चाहिए। ये किसकी बात चल रही है देखो, ये न्यूनतम एक तो पहला वसा है, दूसरा एस एन एफ है। तो वसा कितनी होनी चाहिए राजस्थान के इसमें, हरियाणा, चंडीगढ़ और पंजाब, इनके लिए ये नियम है चार फैट और साढ़े आठ वसा। ओडिशा का ये नियम है तीन फैट नौ वसा। और राजस्थान का ये रूल है साढ़े तीन साढ़े आठ राजस्थान की गाय में, साढ़े तीन साढ़े आठ राजस्थान की गाय में, राजस्थान मारो राजस्थान साढ़े तीन साढ़े आठ, राजस्थान मारो राजस्थान साढ़े तीन साढ़े आठ। भैंस के पास ले चलता हूं आपको। भैंस, भैंस के दूध में ना राजस्थान का पांच नौ का रूल है। हालांकि जो बारहवीं किताब है उसमें छह नौ ही दे रखा है, लेकिन राजस्थान के लिए पांच नौ है बेटा। भैंस के दूध में पांच और नौ होना चाहिए, पांच परसेंट कम से कम फैट होनी चाहिए, नौ परसेंट एस एन एफ होना ही चाहिए। लेकिन कुछ राज्यों में छह नौ का भी रूल है, है ना, कुछ राज्यों में छह का नौ का भी है। तो हम तो देखो बारहवीं किताब के हिसाब से देखें तो छन्नो छन्नो भैंस है, तीन साढ़े तीन साढ़े आठ गाय है। अगर बारहवीं के या जनरल बात करें तो ये वाला, लेकिन वैसे जो है ना बिल्कुल परफेक्ट तो यही है बेटा। राजस्थान के लिए पांच नौ का रूल है, बाकी राज्यों के लिए सभी के लिए छह नौ का रूल है भैंस के लिए, है ना। राजस्थान राजस्थान पांच नौ, बाकी सबको छन्नो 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 छाणो।
हम्म देखो देखो याद हो जाए तो किसी को, ये याद ही करने पड़ेंगे कल के लिए, तेरे पास टाइम नहीं है। कल क्या क्या पड़ेगा भाई, कल जीके का आपको ना वो किले पूरे करने हैं, जीके में किले करने हैं, ज्योग्राफी भी आपकी पड़ी हुई है। हाँ Supervisor वाले राजस्थान में कर लेना चाहिए, Supervisor वाले बच्चे राजस्थान में कर लेना, icar वाले बच्चे तो पूरा करना पड़ेगा, icar वाले बच्चों को तो पूरा करना पड़ेगा बेटा। Supervisor वालों के राजस्थान चल जाएगा, सुपर वालों का तो सीधा हो गया, पांच नौ पांच नौ बीस है, साढ़े तीन साढ़े आठ गाय है, ये Supervisor का गाना है। पांच नौ पांच नौ बीस है, साढ़े तीन साढ़े आठ गाय है। राजस्थान वालों के लिए ये रहेगा, छन वो इंडिया वालों के लिए, icar के लिए छन्नो, ये ज्यादा छन्नो ही चलता है, छन्नो छन्नो बेस है, साढ़े तीन साढ़े आठ गाय है। बकरी बकरी भैंस एक समान, दोनों पर दो पूरा ध्यान। देखो राजस्थान के हिसाब से बकरी वो गाय का क्या था, सॉरी बकरी गाय एक समान, बकरी गाय, ये गाय का था, ये सेम टू सेम बकरी का है। राजस्थान के हिसाब से बकरी गाय एक समान, बकरी गाय एक समान, दोनों पर दो पूरा ध्यान, दोनों पर दो पूरा ध्यान, बकरी गाय एक समान, दोनों पर दो पूरा ध्यान। मुझे लग रहा है ये साढ़े तीन साढ़े आठ ना बहुत आएगा, ये कईयों में आएगा साढ़े तीन साढ़े आठ, वैसे भी खूब आएगा ये। क्या मैं समझा पा रहा हूं भाई, याद हो गया? Thank you बेटा। आज जाओ नया टॉपिक शुरू, वैधानिक मान भी पूरा। नहीं भेड़ का कोई नियम नहीं है, भेड़ का कोई नियम नहीं है बेटा, हो गया। अब आ जाओ मार्केटेड मिल्क, विपणित दूध। एक दिन निकाल के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवा दीजिए। मैं सोच रहा हूं एक दो दिन में ये हो जाए, Animal Husbandry हो जाए, उसके बाद मैं क्वेश्चन ही क्वेश्चन करा देता हूं आपको, क्वेश्चन ही क्वेश्चन करा देता हूं। जो बच्चे किताब लेके बैठे थे Rajasthan super agriculture, sorry Rajasthani super agriculture, उन बच्चों को मैं अंडरलाइन करवा दूं एक बार, मेरी इच्छा हो रही है, है ना, मोटे मोटे क्वेश्चंस को अंडरलाइन करवा दूं भाई, ये ये क्वेश्चन जो है ना, ये लाइनें ज्यादा पढ़नी है आपको, ये लाइनें याद करनी है, ऐसा मैं सोच रहा हूं, पता नहीं आप सोच रहे हो कि नहीं। अच्छा सीप गोट दोनों का ही है, चलो भाई बच्चों ने कहा सर वो गाय भैंस बकरी वो दोनों का ही है, हाँ दोनों का ही तो आ गया वो, दोनों का ही, दोनों का ही हो, भेड़ बकरी दोनों का ही बेटा, सही कह रहा हूँ, भेड़ बकरी दोनों का ही है।
भेड़ बकरी दोनों का ही वो लास्ट वाला, साढ़े तीन, साढ़े आठ। चलो अब लेते हैं मार्केट मिल्क। देखो भैया वो वाला दूध, पूर्ण दूध, प्रसंस्कृत दूध, पूर्ण प्रसंस्कृत सुरक्षित दूध जो उपभोक्ता को डायरेक्ट ही बाजार में बेचने के लिए दिलाया जाता है। दोबारा सुनना, पूर्ण प्रसंस्कृत, पूर्ण प्रसंस्कृत व सुरक्षित दूध, पूर्ण प्रसंस्कृत व प्रसंस्कृत मतलब जिसका प्रसंस्करण प्रोसेसिंग कर दिया गया, ठीक है, जो डायरेक्ट ही उपभोक्ता को दिया जाता है बाजार के लिए, भाई खरीद लो भाई, बस वो कहलाता है मार्केट मिल्क। देखो पूर्ण मिल्क होना चाहिए। पूर्ण किसे कहते हैं? पूर्ण वो होता है जिसके अवयव को डिस्टर्ब नहीं किया गया, अवयव को छेड़ा नहीं गया, वसा भी उतनी है, सब कुछ उतना उतना ही है, राइट है। प्रसंस्कृत उसी को बोलेंगे। पांच नौ के बाद तो नहीं मैं करा पाऊंगा, छह सात के बाद, छह सात से लेके और अट्ठारह तक, ओ सत्रह तक करा दूंगा बेटा, मोटे मोटे। हाँ जो भी कहोगे वही बता दूंगा। आप कहोगे उर्वरक की मात्रा निकालना सिखाओ, वो निकालना सिखाओ, है ना, उनको सबको करा दूंगा भाई। नहीं है तो लिख लेना, और तो क्या करें, जिनके पास बुक नहीं है वो लिख लेना, और तो क्या करूं मैं, तो क्या करूं भाई, ठीक है। हम मिस प्रिंटिंग में सही करा दूंगा, छोटी मोटी हो जाती है, दस दस पंद्रह पेज में। नहीं नहीं, अच्छा आपके कोई पेज उधर उधर आगे होंगे, दूसरी दे, दे देंगे बेटा पेज, है ना। पूर्ण प्रसंस्कृत, पूर्ण क्या होता है? जिसके अवयव से छेड़छाड़ न की गई हो, एक। प्रसंस्कृत क्या होता है? जो प्रोसेसिंग में आता है। और सुरक्षित क्या होता है? जो भैया रोगाणु रहित हो, यूं कह सकते हो। उपभोक्ता को सीधे ही मार्केट में दिया जाता है, बेच, बेचा जाता है, बस वही कहलाता है मार्केट मिल्क। मार्केट मिल्क पूर्ण प्रसंस्कृत सुरक्षित दूध उपभोक्ता को बेच दिया, पूर्ण प्रसंस्कृत सुरक्षित दूध उपभोक्ता को बेच दिया, बाजार में बेच दिया, वही मार्केट मिल्क है, मार्केट में दे दिया, भाई खाओ पियो, मतलब पियो, दूध वो खाते नहीं है जी। अब लेते हैं विपणन दूध के प्रकार, टाइप्स ऑफ मार्केट मिल्क। तो एफएसएस रूल ये कहता है कि इतना परसेंट वसा होनी चाहिए, इतना परसेंट ये होना चाहिए। अब सारे क्वेश्चन आ रहे हैं very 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 most, सारे क्वेश्चन वेरी मोस्ट आ रहे हैं बेटा। देखो सारे ही क्वेश्चन वेरी मोस्ट आ रहे हैं, आ रहे यस आ रहे। देखो विपणन दूध, विपणन दूध के प्रकार आ रहे हैं, और विपणन दूध का प्रकार बना किसके आधार पे है? एफएसएस रूल 2011 के अनुसार, जिनमें वसा इतनी होती है, एसएनएफ इतना होता है, उसके हिसाब से बना हुआ है। सबसे पहला आ रहा है संपूर्ण दूध, Complete milk, whole milk. मैंने पहले कहा था जिसके संगठन से कोई बदलाव नहीं किया गया हो, जिसके अवयवों से छेड़छाड़ न की गई हो, तो स्वस्थ पशु से निकाला हुआ दूध जिसके संगठन में कोई परिवर्तन न किया गया हो, अवयवों से छेड़छाड़ ना की गई हो, वो ही कहलाता है whole milk, complete milk, whole milk, complete milk, whole milk, complete milk, whole milk, complete milk. ये बढ़िया आइडिया दिया किसी बच्चे ने, ये आइडिया बहुत अच्छा दिया किसी बच्चे ने दिया है ना, जिसने भी दिया है उसको बहुत बहुत धन्यवाद बेटा। भाई इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा दो, ये गजब आइडिया है, इससे बहुत मजा आएगा देखना। ये गजब कंसेप्ट दे दिया, सच्ची में बहुत अच्छा कंसेप्ट है ये। अभी दो तीन दिन में, कल, कल या परसों दो तीन दिन में हो जाएगा वैसे भी, है ना, मंडे तक हो जाएगा। उसके बाद में सुपर agriculture लेके बैठना है। मैं आपको बताता जाऊंगा इस पेज नंबर पे ये लाइन है बेटा, अंडरलाइन कर लो, हाथों हाथ उसको याद करने का तरीका बता दूंगा। ये अच्छा कंसेप्ट दिया है, तो एक बार पूरी बुक रिवीजन हो जाएगी छह सात दिन के अंदर सारी की सारी। अरे बेटा क्लासेस चालू है सारी, ऑफलाइन क्लासेस सारी शुरू हो गई है, धमा धमाकेदार, बहुत गजब का रिस्पॉन्स है, सब क्लासेस जब दबा के चल रही है बेटा। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का स्नेह, आप लोगों का सहयोग है ना बेटा, उसके हिसाब से। एक बच्चा पूछ रहा है ऑफलाइन के लिए, ऑफलाइन दबा के चल रही है बेटा। आज Supervisor का ऑफलाइन का मैंने कोर्स कंप्लीट करा दिया लाइन टू लाइन, पता है आज Supervisor का line to line complete offline का कोर्स कंप्लीट करा दिया, ऑफलाइन एकदम फिनिश। अब मैंने रिवीजन शुरू कर दिया उनका, भाई आ जाओ रिवाइज के लिए आ जाओ। आज कंप्लीट हो गया बेटा, कुछ बच्चे होंगे ऑफलाइन के होंगे, वर्ड टू वर्ड कंप्लीट करा दिया। चलो बेटा, है कोई, है क्या ऑफलाइन वाला बच्चा? कोई नहीं होगा आज। अब आ जाओ बेटा स्टैंडर्ड मिल्क, कुछ भी कर, चाहे चाहे वसा निकाल, चाहे क्रीम निकाल, चाहे वसा निकाल, चाहे एसएनएफ, कुछ भी कर, लेकिन फिक्स कर दे दूं, चाहे वसा निकाल चाहे एसएनएफ मिला, साढ़े चार साढ़े आठ आठ आठ, चाहे वसा निकाल चाहे कुछ भी कर बेटा, दूध में वसा एसएनएफ की मात्रा फिक्स करनी है, चाहे तू वसा या क्रीम को निकाल ले, चाहे उसके अंदर सेपरेटा मिला दे, मुझे चाहिए साढ़े चार साढ़े आठ साढ़े चार साढ़े आठ साढ़े चार साढ़े आठ साढ़े चार साढ़े आठ। इसको देखो कैसे याद करोगे स्टैंडर्ड को, ये स्टैंडर्ड होता है, साढ़े चार साढ़े आठ तो होना ही चाहिए, स्टैंडर्ड मिल्क को उसी को कहेंगे। हम्म हो गया? दोबारा सुनना, आप चाहे कुछ भी करो भैया, चाहे आप उसमें से क्रीम निकालो, हमें कोई तकलीफ नहीं है। क्रीम निकालो, हमें कोई तकलीफ नहीं है। चाहे उसमें आप सेपरेटा मिलाओ, इससे भी हमें कोई तकलीफ नहीं है, ठीक है। लेकिन हमें चाहिए साढ़े चार, साढ़े आठ। तो इसको याद ही कैसे करते बेटा? क्रीम निकाल चाहे वसा, वो क्रीम निकाल चाहे सेपरेटा मिला, मुझे चाहिए साढ़े चार, साढ़े आठ, साढ़े चार। इसका, इसको गीत ही ऐसे गाते हैं ऑफलाइन के बच्चे। क्रीम निकाल चाहे वस सेपरेटा मिला, साढ़े चार, साढ़े आठ। क्रीम निकाल चाहे सेपरेटा मिला, साढ़े चार, साढ़े आठ, साढ़े चार, साढ़े आठ, साढ़े चार, साढ़े आठ। क्रीम निकाल, क्रीम निकाल, चाहे सेपरेटा मिला, चाहे सेपरेटा मिला, साढ़े चार, साढ़े आठ, स्टैंडर्ड मिल्क। क्रीम निकाल चाहे सेपरेटा मिला, साढ़े चार, साढ़े आठ, स्टैंडर्ड मिल्क। याद हो रहा है? क्रीम कुछ भी कर चाहे, अगर छह, छह फेट है ना तो मुझे नहीं चाहिए छह, मुझे तो साढ़े चार ही चाहिए भाई, साढ़े चार ही है, साढ़े चार ही चाहिए, ठीक है। मुझे साढ़े चार चाहिए, स्टैंडर्ड में साढ़े चार ही होती है बस। और ऐसा ना चाहे भैया कम पड़ रही तो मिला दे सेपरेट, मैं नाराज नहीं होऊंगा, मिला दे बाहर से, निकाल ले क्रीम, लेकिन मुझे चाहिए साढ़े चार, साढ़े आठ, साढ़े चार, साढ़े आठ। तो क्रीम निकाल चाहे सेपरेटा मिला, मुझे चाहिए साढ़े चार, साढ़े आठ। पूनिया जी चालू हो गई, और बेच तो चलते रहते हैं, हर दो तीन दिन पे नया बेच चलता है। अब आ जाओ, ये आपका हो गया स्टैंडर्ड दूध। क्रीम निकाल चाहे वसा मिला, नहीं क्रीम निकाल चाहे सेपरेटा मिला, साढ़े चार, साढ़े आठ, टोन। अगला वेरी मोस्ट है टोन, टोन, टोन। ये टोन्ड मिल्क बनाया किसने था? ये एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम था doctor D N Khurodi. Doctor D N Khurodi लेके आए थे टोन्ड मिल्क। क्वेश्चन है बहुत तगड़ा, D N Khurodi toned milk, Khurodi milk, D N Khurodi toned milk, D N Khurodi. Actually क्या था, मुंबई के अंदर दूध बहुत कम पड़ता था। मुंबई, इनको नंबर दे दो भाई, इनको नंबर बता दो बेटा, एक बार नंबर बता दो सबको। डीएन खुरोडी, इन्होंने सबसे पहले लेके आए थे कंसेप्ट और इन्होंने मुंबई में बनाया था। एक्चुअली क्या था कि मुंबई में दूध नहीं बढ़ता था पूरा, दूध कम था, तो उन्होंने कहा भैया कुछ ऐसा करो किशोरी, कुछ ऐसा इंतजाम हो जाए कि फेट कम एस एन एफ कम हो जाए। इसी कंसेप्ट पर टोन्ड मिल्क आया। ये डॉक्टर डी एन खुरोडी थे। डॉक्टर डी एन खुरोडी ने कहा जी कुछ ऐसा करे ताकि दूध जो है ना मुंबई में पूरे में आ जाए, आधा मुंबई में आ रहा है या कम में आ रहा है, पूरे में नहीं पहुंच पा रहा। तो इन्होंने क्या किया, दूध में थोड़ा पानी मिलाया और थोड़ा सेपरेटा दूध और मिला दिया। वो सेपरेटा दूध का जो आता है ना पाउडर, सेपरेटा दूध का पाउडर और मिला दिया और उसकी फेट कर दी तीन साढ़े आठ टोन।
तो मुंबई को पूरे को दूध पहुंचाने के लिए डीएन खुरोड़ी ने बेटा ये देखो ये आ गया, पूर्ण दूध था ना, पूरा दूध, उसमें पानी मिला के फेट को आधा कर दिया भाई, पहले छह था तीन कर दिया मान लो, और सेपरेट दूध का पाउडर मिला के उसका एस एन एफ साढ़े आठ कर दिया, और वो दूध बन गया टोन्ड। तो याद ही कैसे करते आप, अपन ने कई बार पहले भी गाया बेटा, तीन साढ़े आठ टोन, डेढ़ नौ डबल टोन, तीन साढ़े आठ टोन, डेढ़ नौ डबल टोन, तीन साढ़े आठ टोन, तीन साढ़े आठ टोन, डेढ़ नौ double tone. Very most question दो, एक गाने में दो क्वेश्चन, एक गाने में दो क्वेश्चन। आ जाओ दोस्तों आ जाओ, एक ही गाने में दो क्वेश्चन। तीन साढ़े आठ टोन एग्जाम में मान लेना कि हंड्रेड वन परसेंट आने की संभावना है, बहुत संभावना बेटा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो बनाया किसने? खुरोड़ी जी ने बनाया। इसमें एस एन एफ फेट होता कितना है? तीन साढ़े आठ टोन टोन टोन, डेढ़ नौ डबल टोन। क्यों बनाया समझ में आया? मुंबई को अक्खा अक्खा मुंबई को दूध सप्लाई करना था, तो दूध कम पड़ रहा था, तो उन्होंने कहा फेट कम कर दो ना, तीन ही कर दो, पानी मिला, टिका पानी, टिका पानी, टिका पानी, तो पानी टिकाना शुरू कर दिया, पानी मिलाना शुरू कर दिया। फिर फे, ये एस एन एफ कम पड़ गया, मिला दूध का पाउडर, एस एन एफ भी कर दे साढ़े आठ, बस तीन साढ़े आठ का कंसेप्ट बना, टोन्ड मिल्क मार्केट में आ गया। तो टोन्ड मिल्क लाने वाले खुरोडी जी मुंबई को दूध पूरा सप्लाई करने के लिए लेके आए थे, दूध में वो पानी मिलाया करते थे और सेपरेटा दूध मिला के एस एन एफ भी साढ़े आठ कर दिया करते थे। तो तीन साढ़े आठ टोन टोन टोन, डेढ़ नौ डबल टोन टोन टोन। अब आ गया डबल टोन, डबल टोन तो याद ही नहीं करना, अभी तो गाने में कर ही लिया आपने, डेढ़ नौ डबल टोन। ये सर ने पता नहीं कोई डेयरी का प्रोडक्ट डाल दिया, जुग जुग जी और ये डबल टोन मिल्क कैसे डाल दिया सर ना, हमारे सीधे हैं बिल्कुल ही, अभी उनको डालना नहीं था, किसी कंपनी का प्रचार नहीं करना था, है ना। तो याद हो गया किसी को? तीन साढ़े आठ टोन, डेढ़ नौ डबल टोन, तीन साढ़े आठ टोन, डेढ़ नौ डबल टोन, तीन साढ़े आठ टोन, डेढ़ नौ डबल टोन। हो गया याद? सेपरेटा दूध, इसकी मिल्क, सेपरेटा दूध, इसमें क्या करते हैं, क्रीम निकाल देते हैं भाई, सेपरेट कर देते हैं। सेपरेटा सबको आता होगा, मुझे पता है, हिंदी में सेपरेटा कहते हैं, अंग्रेजी में कहते हैं skim milk, skim milk, skim milk. तो सेपरेटा दूध में क्या करते हैं बेटा, क्रीम निकाला हुआ दूध ही सेपरेटा दूध है। अब क्रीम निकालने के बाद जो वसा बचती है, क्रीम तो निकल गई, वसा तो निकल गई, आधा परसेंट बचती है। एस एन एफ इसका होता है आठ पॉइंट सात परसेंट, पानी नब्बे पे आ जाता है। ये तो सेपरेटा दूध है, आधा परसेंट तो फेट रह गई, आधा परसेंट तो रह ही जाती है ना। आपने कभी पढ़ा है क्रीम वाला पार्ट, आधा परसेंट रह जाती है, रह जाती है आधा परसेंट तो। हालांकि मशीन में तो नहीं रहती आधा, मशीन में तो इतनी रहती है बस जीरो पॉइंट जीरो पांच परसेंट ही। लेकिन आप जो जैसे वो गुरुत्वाकर्षण विधि से निकालते हैं तो आधा परसेंट रह जाती है। तो इसका तो एक ही चीज है भैया, सेपरेटा सेपरेटा क्रीम इसकी सेपरेट, सेपरेटा सेपरेट क्रीम इसकी अलग कर ली गई, और क्रीम कर ली गई तो आधा परसेंट ही रहेगी वसा। एस एन एफ आठ पॉइंट सात, पानी हो गया नब्बे परसेंट, पानी हो गया नब्बे परसेंट। सेपरेटा दूध पाउडर जो बनाते हैं ना, इसका पाउडर सुखा, इसी का पाउडर बनाते हैं, दूध का पाउडर, इसी का पाउडर बनाते हैं सुखा के, सेपरेटा दूध को सुखा के उसका पाउडर बनाते हैं, जो आप मार्केट से पाउडर लेके आते हैं, उस पाउडर के अंदर जो कुल ठोस होता है वो पिचानवे परसेंट होता है। पाउडर पाउडर सेपरेटा दूध का रखता है पिचानवे परसेंट ठोस पदार्थ, पिचानवे परसेंट ठोस पदार्थ, पिचानवे परसेंट ठोस पदार्थ। आयुर आयुर सेपरेटा दूध निकल गई उसकी क्रीम रसोनियों, आधा परसेंट उसमें फेट ही रह गया। एस एन एफ है आठ पॉइंट सात परसेंट सोनियों, पानी उसमें नब्बे, पाउडर में ठोस पिचानवे हो गया। अब लेते हैं पुनर्रचित दूध। प्रभु पुनर्रचित, जिसकी रचना फिर से की गई है ना, मान ले रिकॉन्स्टिट्यूटेड मिल्क, इंग्लिश में क्या बोलेंगे इसको, रिकॉन्स्टिट्यूटेड मिल्क। तो मान लेते हैं कि एक बार दूध खत्म हो गया, मान लो भाई भगवान के यहां बैठे थे और जाके भगवान ने कहा, भगवान के यहां मान लो कोई दूसरे भगवान मिलने के लिए आ गए सपोज, है ना, ठीक है, भगवान के यहां दूसरे भगवान मिलने के लिए आ गए, तो भगवान ने अपने रसोइये से कहा, वत्स मेरे मित्र मेरे से मिलने के लिए आए हैं, इनके लिए चाय बना के लाओ। तो उस चाय बनाने वाले रसोइये ने कहा, प्रभु दूध ही नहीं है, दूध खत्म हुए दो घंटे हो गए। तो भगवान ने कहा, वत्स दूध की फिर से रचना की जाए। प्रभु कोई तरीका बताओ जिससे दूध की रचना हो जाए। वत्स ये दूध का पाउडर ले जा, इसको पानी में घोल ले, इससे बनने वाला दूध रिकॉन्स्टिट्यूटेड मिल्क कहलाएगा। कलयुग में इसको पुनर्रचित दूध के नाम से भी जाना जाएगा। जो आज्ञा प्रभु। बस जंदाड़ को दन देख लो और आज को दन देख लो, दूध का जो पाउडर आता है उसको पानी में घोल के बनाया हुआ दूध रिकॉन्स्टिट्यूटेड अरे पुनर्रचित दूध, रिकॉन्स्टिट्यूटेड अरे पुनर्रचित दूध। देखो दूध के पाउडर को पानी में घोला एक अनुपात सात आठ, यानी कि एक भाग पाउडर सात आठ भाग पानी, तो बन गयो रिकॉन्स्टिट्यूटेड मिल्क, पुनः रचित दूध। एक केजी से कितना बढ़ता है? जितना टीएसएस होता है उसका, है ना, टीएसएस होता है ना बेटा, उतना ही बढ़ता है। जितना सॉलिड होता है ना, TSS sorry TS total solid होता है उतना ही बढ़ता है, है ना। पंद्रह परसेंट अगर सॉलिड है ना उसके अंदर है तो पंद्रह परसेंट बढ़ जाएगा उसका, यानी कि सौ ग्राम का पंद्रह ग्राम बढ़ जाएगा और एक किलो का एक सौ पचास ग्राम बढ़ जाएगा, क्योंकि उसमें पूरा ही पाउडर आता है सूखा सूखा ही। ठीक है, ऐसे करके भगवान ने ना पुनर्रचित दूध बढ़ाया और उनके यहां जो है ना उसी दूध से फिर दूसरे भगवान जो मित्र आए थे उनको चाय पिलाई गई। ठीक है बेटा, हो गया। अब आ जाओ रिकम्बाइंड। अब ये रिकॉन्स्टिट्यूटेड था, दोबारा देखना, रिकॉन्स्टिट्यूटेड था ये पुनर्रचित, अब आ रहा है पुनः संयोजित। इंग्लिश का शब्द याद करना, रिकम्बाइंड। अब की बार पाउडर से नहीं बनेगा, अब की बार भैया बटर ऑयल भी चाहिएगा, इसमें बटर ऑयल भी चाहिएगा बेटा। तो बटर ऑयल सेपरेट दूध पाउडर पानी मिला के recombined recombined recombined, butter oil separate दूध पाउडर पानी मिला के रिकम्बाइंड रिकम्बाइंड। दोबारा बटर ऑयल सेपरेट दूध पाउडर पानी मिला के recombined recombined, butter oil separate दूध पाउडर पानी मिला के रिकम्बाइंड रिकम्बाइंड। दोबारा सुनना, बटर ऑयल सेपरेट दूध पाउडर पानी मिला के रिकम्बाइंड रिकम्बाइंड। इसमें होता है तीन साढ़े आठ टोन, वही टोन इसमें है, तीन साढ़े आठ टोन, तीन साढ़े आठ, रिकम्बाइंड रिकम्बाइंड रिकम्बाइंड। एक किलो पाउडर से कितना बढ़ेगा? वापस पानी मिला लो उतना ही। हम्म, वो तो पानी मिलाने पे भाई कितना गाढ़ा बनाना कितना पतला बनाना। दोबारा देखो, रिकम्बाइंड, ये दूध का पाउडर आ गया है ना, इसको पानी मिला दो, थोड़ा बटर ऑयल मिला दो, थोड़ा सा बटर ऑयल, थोड़ा सा सेपरेट दूध पाउडर, थोड़ा सा पानी ले लो जी, राइट। तीन परसेंट फेट कर दो, साढ़े आठ परसेंट एस एन एफ। सर अरे भैया ऐसे सिलेक्शन होता तो मेरे तो बीस पच्चीस एक तो मेरे घर के रिश्तेदार बैठे भाई। ऐसे नहीं होता बेटा, वो महान आदमी है, दोस्तों से इनसे नहीं होता, उनकी कोई फर्क नहीं पड़ता, महान शख्सियत हो। इस बार आपका उधर से कोई गलती नहीं होने वाली।
ठीक है बेटा, इसलिए ऐसे कमेंट मत करो बेटा। पुनः संयोजित दूध, recombined milk, butter oil plus सेपरेटा दूध पाउडर प्लस पानी, तीनों जब मिलते हैं तो बनता है रिकम्बाइंड मिल्क। रिकम्बाइंड मिल्क तीन साढ़े आठ टोन, तीन साढ़े आठ रिकम्बाइंड, तीन साढ़े आठ टोन, तीन साढ़े आठ रिकम्बाइंड, रिकम्बाइंड, राइट। अब आ जाओ पूरित दूध या फील्ड मिल्क। अगर कोई आदमी बेईमान हो, मत मान लो बेईमान नहीं है, दूध ही ऐसा ही आता है, वो ओरिजिनल घी को तो निकाल लेता दूध में, और उस घी को निकाल के घर पे रख लेगा, उसमें फिर वनस्पति तेल या वनस्पति वसा डाल देगा, है ना, डाल दो वापस डाल दे लो, तो हो गया फील्ड मिल्क। नहीं समझ में आया? ये ढाक, ये फेट निकाली और बाहर की नकली फेट डाल दी, पौधों वाली फेट डाल दे, दिस इज फील्ड। तो पूर्ण दूध, पूर्ण दूध कौन सा होता है? जिसके संगठन में कोई बदलाव नहीं किया गया हो, उसमें से दूध की वसा तो निकाल ली, वनस्पति वसा डाल दी। इसमें भी तीन साढ़े आठ, तीन साढ़े आठ टोन, तीन साढ़े आठ रिकम्बाइंड, तीन साढ़े आठ फील्ड मिल्क। तो तीन साढ़े आठ कितना मस्त काम में आ रहा है, तीन साढ़े आठ टोन, तीन साढ़े आठ रिकम्बाइंड, तीन साढ़े आठ filled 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 filled, तीन साढ़े आठ टोन, तीन साढ़े आठ रिकम्बाइंड, तीन साढ़े आठ फील्ड फील्ड फील्ड। तो यहां पर ये मार्केट मिल्क के प्रकार पूरे रे बापू। ऑयल से फेट बदलती है, बढ़ती है, वो तो ऑयल तो फेट ही होता है बेटा, अनसेचुरेटेड फेट है वो। अब नया टॉपिक शुरू हो जाता है हमारा, स्वच्छ दूध या क्लीन मिल्क। स्वच्छ दूध या क्लीन मिल्क। थोड़ा चला बेटा इसे अट्ठाईस में चला था। सुनना, स्वच्छ दूध किसे कहते हैं? स्वच्छ एवं स्वस्थ पशु से, स्वच्छ एवं स्वस्थ पशु से, स्वच्छ एवं स्वस्थ वातावरण में, स्वच्छ एवं साफ हाथों से, स्वच्छ एवं स्वस्थ बर्तन में, स्वच्छ एवं स्वस्थ जगह पर, स्वच्छ एवं स्वस्थ स्थान पे, डेयरी में निकाला गया दूध स्वच्छ दूध कहलाता है, लाता है, लाता है, लाता है। इतने ज्यादा हो गए। स्वच्छ एवं स्वस्थ कुछ कम करते हैं, डेफिनेशन और बढ़िया बनेगी। तो स्वस्थ एवं स्वच्छ पशुओं से, स्वच्छ वातावरण में, साफ हाथों से, साफ बर्तन में निकाला गया दूध स्वच्छ दूध कहलाता है, कहलाता है।
देखो देखो, स्वच्छ एवं स्वस्थ पशु से, स्वच्छ वातावरण में, साफ हाथों से, साफ बर्तन में निकाला गया दूध स्वच्छ दूध कहलाता है, लाता है, कहलाता है। एक और आता है सुरक्षित दूध, safe milk. Safe, safe, safe वो वाला मिल्क होता है भाई। देखो स्वच्छ तो केवल दिखने में स्वच्छ होता है, उसके अंदर बैक्टीरिया हो सकते हैं जो हमें नहीं दिखते, लेकिन सुरक्षित में कुछ भी नहीं होगा। दिखने वाली अशुद्धि बिल्कुल भी नहीं है प्यारे, नहीं दिखने वाले भी बिल्कुल ही नहीं है, दोनों अशुद्धियां इसमें। तो डायरेक्ट अशुद्धि भी नहीं है, मतलब आंखों से दिखने वाली, इनडायरेक्ट जो आंखों से नहीं दिखती है, दोनों की दोनों जिसमें नहीं होती है, जीवाणु की संख्या भी न के बराबर या बहुत कम होती है, स्वास्थ्य के लिए बहुत ज्यादा सुरक्षित होता है, रख रखाव भी उसका अच्छे वाला होता है, उसको कहते हैं safe milk, safe milk, safe milk. Direct अशुद्धि नहीं है, इनडायरेक्ट, डायरेक्ट मतलब जो आंखों से दिख जाती है, नग्न चक्षुओं से दिख जाती है, ये नग्न चक्षुओं से नहीं दिखती है जैसे बैक्टीरिया वगैरह। ये दोनों अशुद्धियां न के बराबर होती है, जीवाणु भी न के बराबर होते हैं, स्वास्थ्य के लिए बढ़िया होता है, ठीक है बेटा, और रख रखाव वाली क्वालिटी भी अच्छी होती है, that is safe milk. अब सेफ तो सेफ है, कुछ भी नहीं है इसके अंदर तो, लेकिन सुरक्षित जो है ना उसमें दिखने वाली नहीं है। तो क्या सुरक्षित दूध हमेशा स्वच्छ दूध होता है? हाँ जी। लेकिन स्वच्छ दूध हमेशा सुरक्षित होता है? ना जी। दोबारा सुनना भाई, ये वाला दूध है, इसमें तो कोई भी अशुद्धि नहीं है, ना दिखने वाली है ना नहीं दिखने वाली है। लेकिन इससे पहले जो पढ़ा था ना मैंने स्वच्छ दूध, उसमें दिखने वाली नहीं है, न दिखने वाली हो सकती है, बैक्टीरिया हो सकते हैं पहले वाले में, इसमें तो कुछ भी नहीं है। तो क्या सुरक्षित दूध, ये वाला जो दूध है वो स्वच्छ है? हाँ जी। लेकिन क्या स्वच्छ सुरक्षित है? ना जी। देखो देखो समझ में आ रहा है किसी के? भाई इसमें क्या है, देखो इसमें बैक्टीरिया हो सकते हैं, है ना। तो स्वच्छ दूध सुरक्षित दूध हो, स्वच्छ दूध सुरक्षित दूध हो जरूरी नहीं है, क्योंकि स्वच्छ में बैक्टीरिया हो सकता है, सुरक्षित नहीं होगा वो, ये भी हो सकता है। लेकिन जो दूध सुरक्षित है वो तो स्वच्छ है ही <coughs> नहीं है। <coughs> देखो जो सुरक्षित दूध होता है ना, जिसमें कुछ भी नहीं है, वो तो हमेशा ही स्वच्छ दूध तो है ही, लेकिन स्वच्छ सुरक्षित हो ऐसा जरूरी नहीं है। थोड़ा सा इतना सा दिमाग लगाना पड़ता है, इन्ना सा, इन्ना सा दिमाग लगाया, खेल समझ में आया।
आया, मैंने इतना सा दिमाग लगाया, मेरे को सारा खेल समझ में आया। हो गया, चलो अब है दूध दूषित होने के कारण कहां से आती है इंप्योरिटीज। हो गया। पहला है डायरेक्ट इंप्योरिटीज, प्रत्यक्ष अशुद्धि। डायरेक्ट इंप्योरिटीज, डायरेक्ट इंप्योरिटीज आंखों से दिखती है डायरेक्ट, आंखों से नहीं दिखती इनडायरेक्ट, जैसे बैक्टीरिया। अब लेते हैं स्वच्छ दूध उत्पादन के लिए किन किन बातों का या क्या क्या फैक्टर्स का ध्यान रखना होता है। एक तो भैया आपका पशु ना स्वच्छ एवं साफ होना चाहिए, राइट। मानस, पशु साफ होना चाहिए भैया। दूध निकालने के एक डेढ़ घंटे पहले पशु को ढंग से नहलाओ, बढ़िया साबुन से नहला नहलू के, फिर तौलिया लेके, टॉवेल लेके उसको बढ़िया पोंछ लो, नीचे से यूं लगा के, ऊपर से यूं लगा के, ऐसे पोंछ लो भाई। तो दूध निकालने के एक से डेढ़ घंटे पहले पशु के शरीर की सफाई जरूरी है, तभी स्वच्छ दूध उत्पादन हो पाएगा, अदरवाइज नहीं हो पाएगा। अरे मानस, मानस हो गया, बंद करिए। तो भैया एक डेढ़ घंटे पहले ढंग से नहला नहलू के उसके तौलिया वोलिया मार के कर लो, हो गया। नंबर दो, स्वच्छ दुग्धशाला। आसपास जो है ना बेटा बिल्कुल साफ सफाई होनी चाहिए पूरी शानदार। स्वच्छ दुग्धशाला मतलब पूरा डेयरी जो है ना एकदम साफ होना चाहिए, पूरी की पूरी डेयरी साफ। ग्वाला भी स्वस्थ होना चाहिए, मेरी तरह उसको जुकाम नहीं होनी चाहिए, राइट है, मेरी तरह उसको जुकाम नहीं होनी चाहिए, नहीं तो भैया अगर गलती से कफ चला गया ना दूध के अंदर, गलती से करते ही कफ चला गया, एकदम से फेट चली जाएगी ग्यारह पे, एकदम से फेट चली जाएगी ग्यारह पे।
बेटा क्या लिख रहा है ये, ऑनलाइन वालों पे भी ध्यान दीजिए बेटा, ऐसा कह के मुझे लग रहा है आप गलत कह रहे हैं। जितना ध्यान मैंने दिया ना उतना किसी ने राजस्थान में नहीं दिया आपके ऊपर ऑनलाइन वालों को। लाइन टू लाइन तो हॉर्टिकल्चर करा दी, line to line, word to word, line to line ही बेटा Animal Husbandry होने वाली है, लाइन टू लाइन एग्रोनॉमी होगी बेटा। कोई एक आधा चैप्टर रहा होगा पूरा पढ़ा दिया बेटा फ्री के अंदर। ऐसे मत कर बेटा, ऐसा मत लिखे यार, ऐसे मत लिखे बेटा कि ऑनलाइन वालों पे ध्यान दीजिए, किसी ने ही नहीं दिया, पूरा राजस्थान लूटने में लगा हुआ था। कोर्स ले लो, कोर्स ले लो, कुछ था भी नहीं कोर्स के अंदर। मैंने कभी नहीं कहा किसी से कोर्स ले लो, चूस लिया लोगों को और रिजल्ट आएगा उस दिन। हालांकि कईयों के तो बुखार चढ़ी हुई है, कईयों के तो दिमाग में बैठा हुआ कि वो फलाने जी ने उन्होंने बहुत गजब पढ़ाया है, वो रिजल्ट आएगा तब पता लगेगा गजब किसने पढ़ाया है। गजब किसने पढ़ाया है रिजल्ट पे बताएगा। जिस दिन रिजल्ट आएगा उस सारे के सारे एपिसोड दोबारा देखना निकाल के, आपको लगेगा कि सर ने कितने क्वेश्चंस पहले तैयार कर दिए। <coughs> बहुत ध्यान रखा बेटा, पूरी पढ़ा दी मैंने। अब ये dairy दोबारा तीसरी बार पढ़ा रहा हूं, ये ये dairy तीसरी बार पढ़ा रहा हूं बेटा, तीसरी बार। इसी यूट्यूब पे दो बार पहले पढ़ाई हुई पड़ी है पूरी की पूरी, तीसरी बार पढ़ा रहा हूं। हम्म, लेकिन एहसास तब होगा जब रिजल्ट आएगा। लोग ऊपर ऊपर से चार चार लाइन पढ़ाते बेटा, चार चार लाइन पढ़ाते थे ऊपर से, लोगों को लगता है मेरे को पूरा समझ में आ गया, मेरे को पूरा समझ में आ गया, पूरा समझ में आ गया। ये jet में साफ हो गए लोग, सच्ची में ऐसे हुआ ही हूं, कुछ भी नहीं आया, ऐसे हुआ है। बीस बीस बाईस बाईस क्वेश्चन भी नहीं आया एक एक सब्जेक्ट में किसी के। हालांकि टाइम राइट है, चलो बेटा, इसलिए पूरा फोकस कर, खूब पढ़ा दिया, खूब पढ़ाया बेटा, बहुत पढ़ा दिया सारी क्या नाम आपकी मेडिसिनल प्लांट, दुनिया भर के मेडिसिनल सारे कंप्लीट करा दिए बेटा। अब कोई बच्चा जो है ना उसको लग रहा था कि नहीं सर तो बहुत ज़्यादा वो पढ़ा रहे हैं, डीप पढ़ा रहे हैं, कोई क्या है ना, वो उनके लिए मुश्किल है बेटा। <coughs> नंबर फोर, दूध के बर्तनों की, अच्छा ग्वाले वाला समझ में आ गया, बीड़ी नहीं, बीड़ी पीने वाला नहीं होना चाहिए, ठीक है, है ना, बीड़ी पीने वाला नहीं होना चाहिए, उसके बाल कटे हुए होने चाहिए, राइट। <coughs> हो गया। बर्तनों की बनावट सही होनी चाहिए भाई, सफाई सफाई भी उनकी सही होनी चाहिए। पशु को चारा दाना खिलाने की विधि, हम्म, तो भी ताकत नहीं। ये क्या लिखना चाह रहे हैं भाई साहब, क्या कहना चाह रहे हो भाई साहब? थोड़ा हिंदी में या कोई बढ़िया तरीके से लिख देते यार। पशु को चारा दाना खिलाने की विधि, एक तो दूध निकालने के एक से डेढ़ घंटे पहले ही चारा खिलाना चाहिए। एक डेढ़ घंटे पहले, हाँ <coughs> एक डेढ़ घंटे पहले चारा दाना। मारी तो भैंस दूध ही कौन दे भाई साहब, वो तो आते ही पूछती है भाई बांट किधर है, बंटो किट्टे है? बोला आज तो सॉरी दीदी, आज हमारे ना व्यवस्था नहीं है, हमारे पास ना आज व्यवस्था नहीं है। उठा बाल्टी रवाना हो यहां से, अगर तेरे पास व्यवस्था नहीं है <coughs> तो भैया मैं दूध नहीं देने वाली, पहले बांट की व्यवस्था कर, बाल्टी लेके आ फिर दूंगी। तो एक डेढ़ घंटे वाला ना मारी बहस तो कौन माने भाई। बाकी तो साइंटिफिकली ऐसे होता है कि एक डेढ़ घंटे पहले उसको चारा खिलाओ, दाना खिलाओ, कुछ भी खिलाओ, उसके बाद एक डेढ़ घंटे तक कुछ मत खिलाओ, फिर दूध निकालो, ताकि चारे वारे उड़े ही नहीं। राइट। नंबर छह, दुग्ध दोहने की विधि। दूध कौन सी विधि से निकाल रहे हो ये भी जरूरी है। सही कह रहे, चल चल उठा बाल्टी निकल यहां से, बंटो लिया दूध ले जा। हमारे तो वैसे बड़ी इंटेलिजेंट है जी, पढ़ी लिखी है, राइट। <laughs> इंटेलिजेंट माइंड से बोला हम नहीं दे रही भैया, उठा बाल्टी ले जा तारी बाट है के बोला कोन्नी उजाली व्यवस्था सुबह से आप कोन्नी हुआ दो दिन, उठा उठा बाल्टी ले जा यहां से। दुग्ध दोहने की यंत्र या मशीन की सफाई, वो भी साफ सुथरी होनी चाहिए, क्लीन होनी चाहिए। दूध को दुग्धशाला से हटाना, जैसे ही दूध निकाले बेटा तुरंत निकाल के बाहर ले जाओ। अरे भैया इसको बंद कर दे यार, राइट। दुग्धशाला से हटा दो। छानना, छान लो उसको लाते, छान लो। और दसवें पे आ गया बेटा दूध का संग्रह। दूध को पांच डिग्री सेंटीग्रेड पर कर लो भंडारण, भंडारण। दूध को पांच डिग्री सेंटीग्रेड पे कर लो भंडारण, भंडारण। ये वेरी मोस्ट टेम्परेचर है दोस्त, वेरी मोस्ट। पांच डिग्री सेंटीग्रेड पे दूध का किया जाता है भंडारण। भंडारा में बड़ियों से बहुत सारो दूध पांच डिग्री सेंटीग्रेड पर रह। अब ये दूध स्वच्छ काम में क्या आता है? तो भैया जो दूध है ना उसका क्या इंपॉर्टेंस है, बढ़िया प्रोडक्ट बनते हैं, बढ़िया मावा बर्फी जलेबी बढ़िया बनती है बेटा सब चीज। और अगर संक्रमित दूध है तो कई बीमारियां मनुष्य में फैल सकती है दूध से, जैसे तपेदिक, तपेदिक दूध से आदमी में आ सकती है, टीबी, हैजा हो सकता है जो दूध से आदमी, क्वेश्चन है कि ऐसी कौन सी बीमारी है जो दूध से आदमी में फैल जाती है, तो TB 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 TB, हैजा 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 हैजा, आंतरज्वर आंतरज्वर आंतरज्वर, और अतिसार अतिसार दस्त और आंत्रशोथ, ये बीमारियां भैया इधर से उधर ट्रांसफर हो सकती है।
TB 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 TB, हैजा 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 हैजा, आंत्रज्वर जिसको टाइफाइड कहते हैं बेटा, अतिसार और आंत्रशोथ, आंतों में सूजन, अतिसार हो गया डायरिया, ये ऐसी बीमारियां जो आदमी में लग सकती है दूध के द्वारा, दूध के द्वारा, दूध के द्वारा। तो आज का यहीं तक रखने वाले हैं। कल हम लोग ना इसके आगे वाला ये टॉपिक लेंगे, मिल्क प्रोसेसिंग, ठीक है, कुछ पाश्चुरीकरण लेंगे, कुछ और बातें करेंगे, ठीक है, ये वाला है। और अगर आपको ना एक तो बर्थडे का कोई वो ब्लड डोनेशन का वो बन रहा है, है ना, क्या बन रहा है, पोस्टर, अगर आपको बनाना है तो आप ना पहली बात तो देखो आप जुड़ना है तो ये वाला नंबर है, व्हाट्सअप नंबर है, इस पे व्हाट्सअप करें। अगर आपको बनाना है, एक बार मोबाइल दिए बेटा, ये व्हाट्सअप नंबर है। अगर आपको पोस्टर बनवाना है डेयरी का, उसका ब्लड डोनेशन का, तो उसके लिए ये नंबर अब की बार चेंज कर दिया, एक नंबर हम्म, बता देता हूँ, मेरे को याद नहीं है वो क्या नया ही नंबर है, वो ये है सत्तानवे आठ सौ पचपन बयालीस दो सौ इक्कीस। बुक लेनी है तो ये वाला नंबर है, बुक लेनी है, ग्रुप में जुड़ना है, और अगर आपको ब्लड डोनेशन का पोस्टर बनाना है, है क्या बना हुआ मनस, तो ये ठीक है बेटा, है क्या किसी का, कोई बात नहीं, थोड़े हार्ड नंबर है, स्क्रीनशॉट ले ले, बाद में कर रहे हो या वैसे ग्रुप में डाला हुआ, आज इसी नंबर से ग्रुप में डाल दिया था बेटा, इसी नंबर से ग्रुप में डाला हुआ एक पोस्टर डाला हुआ है, उस पर आप क्लिक करके डायरेक्ट जा सकते हो बिना सेव किए, इसी नंबर से डाला हुआ वो पोस्टर। पूरे नहीं हुए, हो गए ना, दो और दो चार, दो छह, और यो कम पड़ गए, पूरे नहीं हुए, मार डाला, हाँ पूरे नहीं हुए, ये क्या मेरे को याद भी नहीं है। सत्तानवे आठ सौ पचपन एक दो और आएगा जी, अब सही, अब हो गया सही, सत्तानवे पिचासी चौवन बाईस इक्कीस, चौवन बाईस इक्कीस, इसी से डाला हुआ पोस्टर ग्रुप के अंदर।
हो गया? चलिए बेटा, बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं कल, तब तक के लिए सभी को नमस्कार, धन्यवाद, धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय राजधानी, सत श्री अकाल, सब्बा केर, वाहे गुरु दी फतेह, खुदा हाफिज, अल्लाह हाफिज, राम राम साहब।
Agriculture में है शानदार करियर और Agriculture मतलब Rajdhani Founda Pachkodia Jaipur Rajasthan. Agriculture में राजस्थान ही नहीं, नॉर्थ इंडिया का किंग कौन, फैसला आप करें। Rajdhani Founda ने इस साल दी है icar में हिंदुस्तान की कैटेगरी की आठवीं रैंक और सामान्य वर्ग की साठवीं रैंक। राजस्थान jet 2020 में टॉप 10 में से 8 विद्यार्थी, टॉप 50 में 22 विद्यार्थी Rajdhani Founda Pachkodia के। बिना jet सीधे प्रवेश 2019 में राजस्थान की तिरसठ परसेंट सीटों पर राजधानी ने किया कब्जा। जहां 90 प्रतिशत बच्चे कर रहे हैं बारहवीं के बाद तैयारी में एक दो साल खराब, वहीं राजधानी ने मचा रहे धूम। बारहवीं के साथ ही jet 2020 में 480 में से निशांत यादव ने प्राप्त किए 408 नंबर, यश शर्मा ने तीन सौ चौरानवे नंबर। इस वर्ष इंस्पायर अवार्ड के रूप में मिलने वाली है दो करोड़ साठ लाख रुपए की स्कॉलरशिप। कक्षा 12 के परिणाम में सत्तानवे प्रतिशत या अधिक एक विद्यार्थी, पिचानवे प्रतिशत या अधिक तीन विद्यार्थी, चौरानवे प्रतिशत या अधिक सात विद्यार्थी, तिरानवे प्रतिशत या अधिक ग्यारह विद्यार्थी, नब्बे प्रतिशत या अधिक चालीस विद्यार्थी, और वो भी ओवरऑल ऑप्शनल सब्जेक्ट में सौ प्रतिशत लाने वाले दो विद्यार्थी, निन्यानवे प्रतिशत या ज्यादा लाने वाले तीन विद्यार्थी, सत्तानवे प्रतिशत या अधिक लाने वाले उन्नीस विद्यार्थी, नब्बे प्रतिशत या अधिक लाने वाले एक सौ तिरसठ विद्यार्थी। दसवीं से बारहवीं साइंस व Agriculture में अजय कुमार मीणा ने की उनचालीस परसेंट की रिकॉर्ड वृद्धि, रिंकू यादव ने की सैंतीस परसेंट की वृद्धि, नरेश पाटीदार ने छत्तीस परसेंट की वृद्धि। प्रकृति की गोद में दस बीघा में फैला विशाल कैंपस, आधुनिक सुख सुविधा से युक्त separate girls and boys hostels. Rajdhani education group Pachkodia YouTube channel व मोबाइल ऐप पर रोजाना ऑनलाइन क्लासेस भी। ICAR, JET, BHU, agriculture supervisor, eleven twelfth class के ऑनलाइन कोर्सेज भी उपलब्ध। ग्यारहवीं बारहवीं के साथ और इसके बाद भी icar, JET, BHU की क्लासेज उपलब्ध।
Rajdhani Educational Group Pachkode Jaipur में शामिल है राजधानी साइंस धारा for preparation of NEET JEE, Rajdhani Founda for preparation of ICAR JET BHU, Rajdhani public senior secondary school for all academic classes, Rajdhani girls and boys hostel with modern facilities और रेजिडेंशियल ब्लॉक। साथ ही विजिट करें W W W dot Rajdhani group dot in. Helpline number nine three one four one three zero one three zero, call nine double zero one double zero one three one four.